हेलो हाय नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Magnet Brains पे। मेरा नाम आशीष कपलेश और आज हम बात करने जा रहे हैं एक्सरसाइजेस part 6 की, जहां पे आज की कहानी शुरू होने वाली है क्वेश्चन नंबर 61 से। बेटा जी, इससे पहले भी एक्सरसाइजेस के कई सारे पार्ट चल रहे थे जहां पे हम एक पर्टिकुलर अमाउंट में क्वेश्चंस को सॉल्व करते हुए जा रहे हैं, क्योंकि नंबर ऑफ क्वेश्चंस इतने सारे हैं कि भाई एक साथ सॉल्व करना इट्स नॉट पॉसिबल और आप भी परेशान हो जाओगे उससे, कोई मतलब ही नहीं है उसमें, ठीक है। तो बेटर है कि टुकड़ों में चीजों को सॉल्व किया जाए तो हमारे लिए ज्यादा बेटर है, समझना भी और समझाना भी, ठीक है। चलिए भाई, तो शुरू करें कहानी को। तो बेटा हमेशा की तरह मैं यही उम्मीद करूंगा कि पेन और पेपर आप लोगों के पास होना चाहिए, क्योंकि जब भी क्वेश्चन आएगा मेक श्योर आप वीडियो को पॉज करें, खुद से ट्राई जरूर करें इसको, ठीक है। आइए शुरू करते हैं कहानी को विद द क्वेश्चन नंबर 61। सो बेटा जी, क्वेश्चन कहता है कि एक डाइवर्जिंग लेंस है जिसका फोकल लेंथ हमें देके रखा हुआ है 20 सेंटीमीटर और एक कन्वर्जिंग मिरर है हमारे पास जिसका फोकल लेंथ देके रखा है 10 centimetre and they are placed coaxially, they are just placed coaxially at a separation of 5 centimeter. Where should an object be placed so that a real image is formed at the object itself? इस प्रकार के सवाल आप ये मान के चलिए कि कंपटीशन में पूछ सकता है, क्योंकि बहुत अच्छे टाइप के क्वेश्चंस होते हैं। इसमें डबल टाइप चीजें होंगी, यानी कि आपको रिफ्लेक्शन से भी डील करना पड़ेगा, आपको रिफ्रैक्शन से भी डील करना पड़ेगा। कहानी का मतलब यह है कि एक लेंस डाइवर्जिंग लेंस है, डाइवर्जिंग लेंस आप समझते हैं कॉन्केव लेंस को कहते हैं, ठीक है। सो एक डाइवर्जिंग लेंस है हमारे पास जो कि फोक, जिसका फोकल लेंथ कितना है 20 सेंटीमीटर है, और एक कन्वर्जिंग मिरर, कन्वर्जिंग मिरर यानी कि कॉन्वेक्स मिरर हमारे पास है जिसका फोकल लेंथ जो है 10 सेंटीमीटर का है। ओके, अच्छा सॉरी, कन्वर्जिंग है, कॉन्केव मिरर हमारे पास, ठीक है। And they are placed coaxially at a separation of 5 centimetre. बेटा ये क्या है, 5 सेंटीमीटर के सेपरेशन पर रखे हुए हैं। एंड कोएक्सियली मतलब समझ रहे हो इन दोनों की एक्सिस सेम है यहाँ पे, है ना। कोएक्सियली कहने का मतलब यह है कि दोनों की एक्सिस सेम है। तो सपोज कीजिए अगर मैं यहाँ पे बना देता हूं एक कॉन्केव लेंस, डाइवर्जिंग बोला ना उन्होंने, सो ये रहा एक डाइवर्जिंग लेंस, उसके साथ यहां पर बना दिया मैंने कन्वर्जिंग मिरर। सो इस प्रकार का कॉन्सेप्ट है बेटा। ये दोनों के बीच का सेपरेशन इन्होंने बोला है 5 सेंटीमीटर्स का होगा। तो रुको मैं थोड़ा सा सही कर दूं इसको, ऐसा दोनों के बीच का सेपरेशन 5 सेंटीमीटर्स का होगा। इन्होंने बोला है कि वेयर शुड एन ऑब्जेक्ट, देखो दोनों के फोकल लेंथ रखे, इसको मैं नंबर 1 बोल देता हूं, इसको मैं नंबर 2 बोल देता हूं, जिससे कि मैं चीजों को डिफाइन कर सकूं। क्वेश्चन के हिसाब से F1 जो है वो है 20 सेंटीमीटर, जो कि माइनस के साथ आएगा बेटा because it is diverging. Question के हिसाब से F2 जो है वो है 10 सेंटीमीटर, ठीक है, चलिए प्लस माइनस की बातें बाद में भी लगा लेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अच्छा माइनस ही आएगा वैसे तो ये भी, ठीक है, बट ठीक है, चलो समझते हो तुम लोग। F1 हो जाएगा माइनस का 20, F2 हो जाएगा माइनस का 10। अब यहां पे इन्होंने बोला है कि एक ऑब्जेक्ट को मैं कहां पे रखूं सो दैट रियल इमेज इसकी फॉर्म होनी चाहिए एट द ऑब्जेक्ट इटसेल्फ, यानी कि जहां पे कहीं पे भी मैं ऑब्जेक्ट को रखूं। मैंने मान लीजिए यहां पे ऑब्जेक्ट को रखा, तो इनका सवाल यही है कि ऑब्जेक्ट को आप कहां रखोगे। सवाल इनका यही है कि ऑब्जेक्ट को हम ऐसा कहां रख दें जिससे कि जहां ऑब्जेक्ट को रखा हुआ है वहीं पे उसकी रियल इमेज फॉर्म हो जाए। तो मान लीजिए लेंस से ऑब्जेक्ट को एक्स डिस्टेंस पे रखा गया है, लेंस से ऑब्जेक्ट को एक्स डिस्टेंस पे रखा गया है। अब ये बोल रहे हैं कि ऑब्जेक्ट को मैं कहां रखूं जिससे कि यहां पे ही फिर से इमेज बन जाए, यानी जहां पे ऑब्जेक्ट है वहीं पे इमेज बने, ऐसा मुझे पोजीशन बताइए। तो इसके लिए थोड़ा सा हमें सोच विचार करना पड़ेगा बेटा। सोच विचार किस प्रकार का होता है कि आप ये समझिए कि सबसे पहले हो क्या रहा है यहां पे। तो ये ऑब्जेक्ट को आपने कहीं पे भी रख दिया, इधर ऑब्जेक्ट को आपने यहां पे रखा लेंस से एक्स डिस्टेंस पे। कॉन्सेप्ट क्या होता है वो मैं आपको बताता हूं। कॉन्सेप्ट जो होगा वो कुछ इस प्रकार से होगा कि मान लीजिए ये जो ऑब्जेक्ट है साहब, यहां से जाती है लाइट रे, यहां से जाएगी लाइट रे। लेंस की टेंडेंसी होती है कि वो क्या करता है, डाइवर्ज करता है, तभी तो इसको डाइवर्जिंग लेंस कहा है। लेंस की टेंडेंसी है कि वो डाइवर्ज करेगा, यानी कि वो इसको इधर भेजेगा ऐसे। मैं इसको थोड़ा सा और सही से बना देता हूं ताकि मुझे विजिबिलिटी इजी रहे थोड़ा सा। एक लाइट रे मान लो ऐसे चलेगी, यहां से वो फर्दर डाइवर्ज होगी इधर की तरफ। यहां से अगर आप देखें, अब ठीक है, हाँ दिख रहा है आपको, यहां पे डाइवर्ज हो गई है। ऐसी ही एक लाइट रे नीचे भी जाएगी, ऐसी ही एक लाइट रे नीचे भी जाएगी जो कि फर्दर डाइवर्ज हो जाएगी। दिख रहा है आपको डाइवर्जिंग लेंस का काम दिख रहा है। डाइवर्जिंग लेंस क्या करता है, डाइवर्ज कर देता है। बेटा जी मैं देख रहा हूं कि लाइट रे यहां से गई और ये डाइवर्ज होकर इधर चली गई, यहां से लाइट रे गई, डाइवर्ज होकर इधर चली गई। अब आगे रखा है कन्वर्जिंग मिरर। भाई कन्वर्जिंग मिरर पे लाइट गिरेगी जाके, तो बेसिकली ये क्या करता है, कन्वर्ज करता है। लेकिन इमेज मैं चाहता हूं कि फिर से कहां पे बने, मैं चाहता हूं इमेज वहीं बने जहां पे ऑब्जेक्ट है, इमेज वहीं पे बननी चाहिए जहां पे ऑब्जेक्ट है। तो उसके लिए बेटा जी हम कहते हैं कि लाइट रे जाएगी और टकरा के वापस अपने पाथ को रिट्रेस करेगी। क्या बोला मैंने कि आपको इमेज अगर यही चाहिए तो जिस रास्ते से लाइट गई है टकरा के वापस उसी रास्ते पे लाइट को वापस आना चाहिए।
तो पहली चीज तो है कि रिफ्रैक्शन हो रहा है, रिफ्रैक्शन से एक वर्चुअल इमेज यहां पे बनेगी बेटा। रिफ्रैक्शन की वजह से एक वर्चुअल इमेज यहां पे बनेगी। इस वर्चुअल इमेज मिरर के लिए एज अ ऑब्जेक्ट काम करेगी, जिसकी कि वो फाइनल इमेज यहां पे बनाए। समझ रहे हो? तो कुछ ऐसा ऐसा दिमाग लगाना पड़ेगा आपको। लगा पाओगे? एक बार ट्राई करो। आपने क्या बोला कि सर लाइट रे यहां से आई, यहां से आई, डाइवर्जिंग लेंस था, डाइवर्ज कर दिया उसने, इधर टकरा गई लाइट रे। अब ये मिरर है, मिरर पे लाइट रे का जो रिफ्लेक्शन होगा वो कुछ ऐसा होगा कि वो अपने पाथ को रीट्रेस कर ले। जब कोई भी लाइट अपने रास्ते पे वापस चली जाती है तो वहीं पे वो इमेज बनाएगी जहां पे ऑब्जेक्ट रखा हुआ था। तो ये मिरर, ये मिरर इन लाइट रे को रीट्रेस कब करवा सकता है? ये मिरर इनको रीट्रेस तभी करवाएगा जब ये लाइट रे कुछ इस प्रकार से आए कि वो मिरर के सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास हो जाए। एक बात आपको पता होनी चाहिए, कोई भी लाइट रे अगर मिरर के सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होती है तो आफ्टर रिफ्लेक्शन वो अपने पाथ को रिट्रेस कर लेती है। तो यहां पे भी ऐसा ही कुछ होने वाला है कि ये जो लाइट रे मिरर के ऊपर गिर रही है ये अपने पाथ को रिट्रेस करेगी। उसके लिए मिरर के लिए जो ऑब्जेक्ट है वो कहां रखा होना चाहिए, उसके सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रखा होना चाहिए। ये बात तो समझते हो ना कि मिरर के सेंटर ऑफ कर्वेचर पे अगर कोई ऑब्जेक्ट रखा है तो इमेज भी सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही बनती है। तो यहां पे पहले हुआ है रिफ्रैक्शन, उसके बाद होगा रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन से लाइट टकरा के वापस आएगी, फिर से होगा रिफ्रैक्शन और बनेगा फिर फाइनल इमेज। यानी पहले होगा रिफ्रैक्शन, फिर होगा रिफ्लेक्शन, फिर लाइट वापस आएगी, रिफ्रैक्शन हो गए, फिर से इमेज बनेगी। तो आपको तो बड़ा बेसिक सा ये समझना है कि जब लाइट यहां से आई तो इमेज इधर कहीं पे बननी चाहिए, इमेज यहां पे कहीं पे बनेगी, यहां पे कहीं पे इमेज बनेगी। वो इमेज जो इस लेंस ने बनाई है वो इमेज काम करेगी as a object for this mirror. तो ऑब्जेक्ट कहां पे होना चाहिए था? सेंटर ऑफ कर्वेचर पे होना चाहिए था। तो मिरर का सेंटर ऑफ कर्वेचर जहां पे होगा वहां पे ऑब्जेक्ट को पुट कीजिए, देखिए क्या आंसर बनता है इसका। अच्छा क्वेश्चन है और मैं कह रहा हूं कि इस टाइप का क्वेश्चन एक अगर आपको समझ आ गया तो आगे के चार पांच क्वेश्चंस आप इजीली सॉल्व कर लोगे, आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी। बट इस एक क्वेश्चन को तो ट्राई करो, देखो तो सही क्या आंसर बनता है इसका। दिमाग लगाया कुछ? <clears throat> देखो भाई क्या है, मैं बस इतना सही कहना चाह रहा हूं कि यहां पे जब आप इसको पीछे की तरफ ऐसे एक्सटेंड करोगे तो आपको पता चलेगा कि इधर कहीं पे इमेज बन रही है I1। किसने बनाई इमेज? लेंस ने बनाई। जब आप इसको पीछे की तरफ देखो ना भाई, आफ्टर रिफ्रैक्शन क्या हो रहा है, आफ्टर रिफ्रैक्शन वो दूर जा रहा है, लेकिन हम इसको पीछे की तरफ एक्सटेंड करें तो मुझे पता चल रहा है कि इमेज जो है वो यहां पे बन रही है, इस जगह पे। ये I1 point मैंने मार्क कर दिया, यानी कि I1 is the image form by the lens. Lens ने इमेज बनाई है यहां पे। सो मैंने बोला I1 is the image formed by lens. Lens ने जो इमेज बनाई वो I1, तो भैया ये I1 जो है ऑब्जेक्ट का काम करेगा फॉर मिरर। यही I1 act as an object for किसके लिए? मिरर के लिए। This I1 act as an object for this mirror. Mirror के लिए I1 क्या होगा? एज एन ऑब्जेक्ट बिहेव करेगा। फिर ये जो I1 है वो लेंस ने इमेज बनाई थी और यही I1 इस मिरर के लिए एज अ ऑब्जेक्ट बिहेव करेगा, ठीक है। सो लेंस का फोकल लेंथ कितना है? 10 सेंटीमीटर है। लेंस का फोकल लेंथ कितना है? 10 सेंटीमीटर है। भैया यहां से लाइट रे आई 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 टकरा के अब वो वापस पाथ को रिट्रेस करेगी, है ना, रिट्रेसेस इट्स पाथ। ऐसा क्यों कर रहे हो सर आप? लाइट को क्यों बोला ऐसा करने के लिए कि आप अपने पाथ को रिट्रेस कर लो? क्योंकि हम चाहते हैं कि इमेज जो है, इमेज जो है वो वहीं फॉर्म हो जहां पे ऑब्जेक्ट को रखा था। Image is formed at the object itself. मैं चाहता हूं इमेज, फाइनल इमेज जो है वहीं पे बने जहां पे ऑब्जेक्ट था। तो फाइनल इमेज को वहीं बनाने के लिए जिस रास्ते से लाइट गई थी उसी रास्ते से उसको वापस भी आना पड़ेगा। तो जिस रास्ते से लाइट जा रही है उसी रास्ते से उसको वापस आना पड़ेगा, तभी जाके जहां पे ऑब्जेक्ट था वहां पे इमेज बन सकती है। तो हमने बोला ठीक है यार, तो इसको लाइट रे गई, लेंस से दूर हो गई, लेंस की वजह से लाइट रे दूर हो गई। आगे आपने एक मिरर रखा था, मिरर की वजह से वो टकरा के कहीं और जाना चाह रही थी, लेकिन मिरर की वजह से टकराती टकरा के कहीं और भी जा सकती थी, लेकिन हमने बोला नहीं, आप अपने पाथ को रिट्रेस करो। पाथ को रिट्रेस करने के लिए ऑब्जेक्ट को कहां पे होना चाहिए था? I1 in order to retrace its path, इसको थोड़ा सा अच्छे से समझा देता हूं। Retrace its path, object should be placed at, object जो कि हमारा I1 है, should be placed at, placed at center of curvature.
of mirror. इसको कहां पे रखना चाहिए? सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रखना चाहिए मिरर के, ठीक है। तो हम चाहते हैं कि अपने पाथ को रिट्रेस करें, इसलिए मिरर के सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ये ऑब्जेक्ट होना चाहिए था। बेटा जी फोकल लेंथ कितना है सर? 10 सेंटीमीटर, तो सेंटर ऑफ कर्वेचर कितना पे हो जाएगा sir? Centre of curvature R के बराबर। अरे भैया मिरर से सेंटर ऑफ कर्वेचर आर के बराबर होता है, आर बोले तो रेडियस ऑफ कर्वेचर कितना हो जाएगा? टू एफ, ट्वेंटी सेंटीमीटर। तो बोलो बेटा ये वाला जो है मिरर से कितनी डिस्टेंस पे है? 20 सेंटीमीटर पे है। ये पूरा 5 है तो ये वाला पार्ट कितना हो जाएगा? 15। हाँ भाई सही है। कैसे सर? अरे यार यहां से लेके मिरर तक है 20 सेंटीमीटर, लेंस से मिरर के बीच में 5 सेंटीमीटर, तो बचाओ कितना? 15 सेंटीमीटर। हालांकि हमारी गलती हो गई कि हमने जगह ना होने की वजह से थोड़ा कम बना दिया, बट डायग्राम्स को आप कुछ इस तरीके से बनाना कि जो डिस्टेंसेस हैं वो जस्टिफाइड हो। डिस्टेंस जस्टिफाई होने का मतलब क्या है कि वो दिखना चाहिए। अब 15 सेंटीमीटर इतना सा दिख रहा है, 5 सेंटीमीटर बड़ा दिख रहा है, तो ऐसे अच्छा नहीं लगता। इसलिए हम जब बनाएंगे तो आप प्रॉपर स्केल से बनाना ताकि चीजें और अच्छे से विजिबल हो जाए उसके इसमें, ठीक है। मेरे पास तो स्केल नहीं है ना, तो मैंने तो रफली बना दिया उस डायग्राम को, लेकिन आप कोशिश करना कि आप डायग्राम ऐसा बनाएं कि वो प्रॉपरली विजिबल हो सके। अब ये देखो बेटा, ये कितना हो गया, लेंस से I1 का जो डिस्टेंस है वो 15 सेंटीमीटर है, यानी कि अगर मैं लेंस के लिए बात करूं तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस माइनस का एक्स, इमेज डिस्टेंस माइनस का 15 हो जाएगा। मिरर का काम खत्म हो गया। अब मिरर का काम खत्म हो गया। मिरर ने तो बोला था कि भैया ऑब्जेक्ट जो है 20 सेंटीमीटर पे होना चाहिए, यानी कि यहां पे मिरर जो है मिरर के सेंटर ऑफ कर्वेचर पे इस I1 को होना चाहिए था, तभी वो पाथ को रिट्रेस करेगी। सिर्फ तभी ऐसा हो सकता है कि लाइट अपने पाथ को रिट्रेस करे। चलिए आइए अब मैं लेंस के लिए थोड़ा सा चर्चा कर लेता हूं बेटा इन सारी बातों का। तो लेंस के लिए जब मैं बात करूंगा तो for the lens, for lens object distance जो होगा माइनस का एक्स हो जाएगा, इमेज डिस्टेंस माइनस का 15 सेंटीमीटर हो जाएगा, फोकल लेंथ जो है वो माइनस का कितना है भाई 20 है, तो माइनस का 20 सेंटीमीटर हो जाएगा। तो बस अब using the lens formula, using lens formula, तो लेंस फॉर्मूला लगाने पे आपको मिलेगा वन बाय वी माइनस का one by U is equals to one by F. देखिए भाई आपकी इच्छा श्रद्धा है, आप पहले ही माइनस का साइन लगाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। So it will be minus का one by fifteen plus one by x is equals to minus का वन बाई ट्वेंटी। देखो बेटा मैं ऑलरेडी माइनस का साइन लगा चुका हूं, माइनस माइनस प्लस हो चुका है यहाँ पे। सो, जब हमने इसको सिंप्लीफाई किया तो वन बाई एक्स का जो वैल्यू आ रहा है one by fifteen minus one by twenty, तो आपका आंसर पॉजिटिव हो जाएगा ऑटोमेटिकली। अच्छा, इसका एलसीएम कितना आएगा? 315 को 20 से किया और 20 को 15 से किया तो ये 5 by 300। 1 by x is equals to one by sixty, यानी कि x का वैल्यू हो जाएगा 60 सेंटीमीटर। कितने डिस्टेंस पे रखना था ऑब्जेक्ट को? ऑब्जेक्ट को अगर लेंस से 60 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे रखेंगे तो फिर आपको इमेज फिर से वहीं पे मिलेगी। अगर आपने ऑब्जेक्ट को लेंस से 60 सेंटीमीटर पे रखा तो आपको इमेज फिर से वहीं मिलेगी जहां पे ऑब्जेक्ट रखा गया था। तो मिरर क्यों लगाया था? ताकि वो अपने पाथ को रिट्रेस करवा सके फिर से। मिरर का क्या काम था यहां पे? मिरर का सिर्फ इतना सा काम था कि यहां पे जो लाइट आ रही है सर वो अपने पाथ को रिट्रेस कर ले, जिससे कि फिर से हमारी फाइनल इमेज वहीं बन सके जहां पे ऑब्जेक्ट था। बेटा कितने पे रखा था ऑब्जेक्ट को? लेंस से एक्स डिस्टेंस पे, तो भाई लेंस से कितना? 60 सेंटीमीटर पे ऑब्जेक्ट को हमें रखना पड़ेगा। तो यह कहानी क्वेश्चन नंबर 61 की है। उम्मीद करता हूं आपको समझ आ रही होगी। बाकी अगर फिर भी थोड़ा बहुत कंफ्यूजन है तो अगला सवाल इसी प्रकार का होगा एक और, उस पर भी हम थोड़ा बहुत चर्चा कर लेंगे। पहले इसको छाप लीजिए फटाफट से, जल्दी जल्दी से इसको नोट कर लीजिए बेटा। हो गया ये नोट क्वेश्चन नंबर 61। इधर आइए, ये सारी बातें लिखिए, इसका आंसर 60 सेंटीमीटर आपके पास मिल जाएगा। मिरर का काम समझ आया क्या था? मिरर का सिर्फ इतना सा काम था कि वो रिफ्लेक्शन ऐसा करे कि वो लाइट रे अपने पाथ को रिट्रेस कर सके। रिट्रेस मतलब जिस रास्ते पे गए उसी रास्ते से वापस आ गए, ये है रिट्रेस करना और कुछ भी नहीं। ठीक है, क्लियर रहेगा क्वेश्चन नंबर 61। आइए बेटा जी आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 62 की ओर आ जाते हैं। एक कन्वर्जिंग लेंस इस बार, अब कॉन्वेक्स लेंस लगा दिए इन लोगों ने। फोकल लेंथ बेटा 12 सेंटीमीटर का है और एक डाइवर्जिंग मिरर है। डाइवर्जिंग मिरर, अब कॉन्वेक्स लेंस लगाया है इन्होंने। फोकल लेंथ इसका 7.5 सेंटीमीटर है और इनको आपने प्लेस किया है 5 सेंटीमीटर अपार्ट, ये दोनों एक दूसरे 5 सेंटीमीटर की दूरी पे है with their principal axis coinciding, और इनके जो प्रिंसिपल एक्सिस है वो कोइंसाइड कर रहे हैं। Now where should an object be placed so that its image fall on itself? Object को कहां रखें जिससे कि इमेज वहीं पे बन जाए जहां पे ऑब्जेक्ट रखा हुआ था। ऑब्जेक्ट को मैं ऐसा कहां रखूं जिससे कि इमेज फिर से वहीं बन जाए जहां पे ऑब्जेक्ट को रखा गया था। बड़ा ही मजा आएगा इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में भी। आपको फिर से वही सब काम करना पड़ेगा, एक कन्वर्जिंग लेंस बनाना पड़ेगा। सो ये लो, एक कन्वर्जिंग लेंस पे हम काम कर लेते हैं। ये कन्वर्जिंग लेंस हो गया, ये इसका प्रिंसिपल एक्सिस हो गया, दोनों के बीच में 5 सेंटीमीटर का सेपरेशन। ये लो भाई, ये हमने मिरर भी बना दिया। ठीक है, दोनों के बीच में 5 सेंटीमीटर। अच्छा, किस प्रकार का मिरर होगा ये? सही ये हो जाएगा हमारा कॉन्वेक्स मिरर।
ठीक है, ऑब्जेक्ट को मैं कहां पे रखूं? मैंने बोला ठीक है सर, ऑब्जेक्ट को मैं मान लीजिए यहां पे रख देता हूं। यहां पे मैंने ऑब्जेक्ट को रख दिया। कितने डिस्टेंस पे हो जाएगा ये ऑब्जेक्ट? एक्स डिस्टेंस पे हो जाएगा फ्रॉम द लेंस। लेंस से ऑब्जेक्ट हो गया एक्स डिस्टेंस पे। इसको मैंने वन बोल दिया तो इसका फोकल लेंथ एफ वन हो जाएगा, विच इज योर कितना है बारह सेंटीमीटर, बेटा प्लस में चलेगा, कॉन्वेक्स है क्योंकि। इसका फोकल लेंथ हो जाएगा एफ टू जो कि हो जाएगा सेवन पॉइंट फाइव, जो कि अगेन हमारा पॉजिटिव में आएगा। चलिए एफ वन एफ टू डिफाइन हो चुके हैं, दोनों के बीच का सेपरेशन फाइव सेंटीमीटर का है, जो भी डिस्टेंस मेजर की जाती है फ्रॉम द पोल या फिर ऑप्टिकल सेंटर से की जाती है। सो पोल और ऑप्टिकल सेंटर में ही है ये फाइव सेंटीमीटर डिस्टेंस, ठीक है। तो where should an object be placed so that image finally falls on itself? तो फिर से वही कहानी चलेगी बेटा जी। मैं बस इतना सा कहूंगा कि कोई भी लाइट रे जो जा रही है वो जाएगी, जाके टकराएगी मिरर पे, ठीक है। कोई भी लाइट रे गई वो जाएगी, जाके टकराएगी मिरर पे, ठीक है। अब इसकी टेंडेंसी तो ये थी कि सर ये यहां पे जाए, लेकिन अब क्या होगा, ये इधर से रिफ्लेक्ट करेगी। मैंने बोला ये इसको ऐसा कर दे कि अपने पाथ को रिट्रेस कर लिया जाएगी, ये कुछ ऐसा कर दे कि लाइट रे अपने पाथ को रिट्रेस कर ले। तो उसके लिए मैंने बोला लेट से इसने अपनी इमेज बनाई यहां पे आई वन, लेट से उसने अपनी इमेज बनाई वहां पे, ये हो गया आई वन बेटा। अब इसने ये कहा कि भाई ये आई वन अगर यहां पे बन रहा है तो ये पॉइंट जो हो जाएगा ये कहां पे होना चाहिए, उसके सेंटर ऑफ कर्वेचर पे होना चाहिए, तभी तो वो अपने पाथ को रिट्रेस करेगा बेटा। मैं कहता हूं कि इसको थोड़ा सा और अच्छे से बना लीजिए, सेवन पॉइंट फाइव का डबल करना पड़ेगा, पंद्रह सेंटीमीटर। हम्म, थोड़ा सा इसको दूर करके बनाता हूं। हम्म, ठीक है, अब सही लग रहा है। सो भाई हम ये चाहते हैं कि जो लाइट रे जा रही है, जा रही है, जा रही है और ये यहां से भी जा रही है, लेकिन मिरर से देखो मैं चाहता हूं कि फाइनल इमेज वहीं बने जहां पे ऑब्जेक्ट है। तो मिरर क्या करेगा, मिरर बोलता है कि भैया इससे इसका रास्ता रिपीट करवा लो।
मिरर क्या बोलता है कि भैया इससे इसका रास्ता रिपीट करवा लो। ये ऑब्जेक्ट था जो आफ्टर रिफ्रैक्शन था बेटा, आफ्टर रिफ्रैक्शन इमेज कहां पे बननी चाहिए थी, यहां पे। ये मैंने बोल दिया इसको I1, I1 is the image formed by the lens, I1 is the image formed by the lens, और यही I1 काम करेगा as a object for this. तो बेटा जी इस केस में पाथ को रिट्रेस करने के लिए ऑब्जेक्ट को कहां रखना चाहिए, ऑब्जेक्ट को रखना चाहिए उसके सेंटर ऑफ कर्वेचर पे। तो ये जो डिस्टेंस हो जाएगा बेटा ये आर के बराबर हो जाएगा, जो कि 2 टाइम्स ऑफ एफ है, यानी कि वो 15 सेंटीमीटर हो जाएगा। सो बेटा जी ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा, 15 सेंटीमीटर। सो यहां पे भी I1 क्या है, I1 is actually the image formed after reflection, formed after refraction. So this is the image formed after refraction. Also I1 act as an object. I1 act as an object for mirror. Mirror के लिए वो as a object की तरह काम करेगा। मिरर के लिए वो as an object की तरह काम करने वाला है, ठीक है। सो यहां पे in order to retrace its path, object should be placed at center of curvature. यहां पे लिख दीजिए in order to retrace its path, light ray should pass through center of curvature. Light ray should pass through center of curvature. भाई सेंटर ऑफ कर्वेचर से तो पास करना पड़ेगा इसको। अब सेंटर ऑफ कर्वेचर से जब इसको पास करना है तो उसके लिए मेहनत तो करनी पड़ेगी। तो भाई यहां पे सेंटर ऑफ कर्वेचर होगा, इसको मैंने सी से डिनोट कर दिया है और ये हो जाता है 15 centimetre, twice of the focal length. ठीक है सब बढ़िया। तो बेटा ये 5 सेंटीमीटर, ये 15 सेंटीमीटर, तो ओवरऑल कितना हो गया ये सर? ये ओवरऑल हो गया है 20 सेंटीमीटर। तो क्या ये इमेज है फॉर्म्ड बाय द लेंस? बिल्कुल सही साहब। क्या ये I1 है image formed by the lens? बिल्कुल सर। ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस है x, इमेज का डिस्टेंस है 20, फोकल लेंथ है 12। लेंस के लिए using the lens formula we can find the value of x। तो लेंस के लिए बेटा जी हमने बोला from the lens formula, From the lens formula, अगर आप ध्यान से देखें, बोर तो नहीं होगे ना तुम लोग? हाँ, बोर मत हो जाना, सो मत जाना यार, ठीक है। तो यहाँ पे u का जो वैल्यू हो जाएगा, फिर से मैं माइनस का x ले लेता हूं, v का वैल्यू बेटा मैं यहाँ पे प्लस का 20 लूंगा क्योंकि वो in the direction of the light ray है। फोकल लेंथ बेटा यहाँ पे मैं 20, अ, कितना लूंगा, 12 centimetre. So 1 by v minus 1 by u is equals to 1 by f होता है। 1 बाय we की जगह पे बेटा जी मैंने 20 लिख दिया, माइनस, अच्छा u की जगह पे 1 अपॉन माइनस का x is equals to 1 by 12। So 1 by 20 plus 1 by x is equals to 1 by 12। Simplify किया इसको हम लोगों ने। सो 1 बाय एक्स जो हो गया है वो हो जाएगा 1 by 12 minus 1 by 20। 1 by x हो जाएगा कितना, अच्छा इसका एलसीएम ले लिया जाए, एलसीएम ले लीजिए इसका, कितना हो जाएगा भाई 240। हाँ चलने दो सर, 240। 12 को कितने से काटे भाई, 20 से, और 20 को 12 से, 8 divide by 240, 1 by 30। So 1 by x is equals to 1 by 30, यानी कि x का वैल्यू हो जाएगा 30 सेंटीमीटर। तो ऑब्जेक्ट को कितने डिस्टेंस पे रखना पड़ेगा, 30 centimetre from the lens. Object को कितने डिस्टेंस पे रखना पड़ेगा, 30 सेंटीमीटर पे रखना पड़ेगा फ्रॉम द लेंस, तब जाके वहां पे जो ऑब्जेक्ट है उस पे ही जाके हमारी फाइनल इमेज बनेगी। सो, यहां पे फाइनल इमेज बनती है, कब बनेगी ये, जब आप ये 30 सेंटीमीटर पे रखोगे। सो फाइनल इमेज भी फिर से यहीं बन जाएगी जहां पे ऑब्जेक्ट था, लेकिन ये तब बनती है जब आप इसको लेंस से 30 सेंटीमीटर पे रखते हो। तो बेटा जी इस टाइप के क्वेश्चंस अगर आपको मिलते हैं एग्जाम में, जो कि मिलने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटीज है, आपका jee का एग्जाम होगा, भले jee मैं jee मेंस की बात करूं, इवन jee एडवांस की बात करूं, तो वहां पे इस टाइप के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं। तो उसके लिए बिल्कुल आप प्रिपेयर रहिएगा, ठीक है। ऐसा क्वेश्चन आए तो घबराने का बिल्कुल भी नहीं, बोलना ये मत बोलना कि सर मैं क्या करूंगा, लेंस भी आ गया, मिरर भी आ गया, परेशान हो गया मैं तो, है ना। सिंपल कॉन्सेप्ट है, बहुत ज्यादा रॉकेट साइंस नहीं है इसमें। So this is all about the question number 62। फटाफट से नोट कर लीजिए बेटा, उम्मीद करता हूं सारी बात आपको समझ आ रही होगी। ये सारी बातें लिखने के बाद फिर आप इधर आइए कैलकुलेशन वाले पार्ट पे, एंड सॉल्व करने के बाद 30 centimetre is the answer for this, ठीक है। <clears throat> चलिए भाई समझ आ गई सारी बातें, आगे बढ़ सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 62 के बाद 63 की ओर आ जाते हैं, और क्वेश्चन नंबर 63 कह रहा है there is a converging lens and the diverging mirror. तो एक कन्वर्जिंग लेंस है और एक डाइवर्जिंग मिरर हमारे पास है, जिसको कि मैंने 15 सेंटीमीटर के सेपरेशन पे प्लेस करके रखा हुआ है। लेंस का जो फोकल लेंथ है वो 25 सेंटीमीटर है और मिरर का फोकल लेंथ जो है वो 40 सेंटीमीटर है। So where should a point source be placed between the lens and the mirror. ये बात ध्यान रखिएगा कि इस बार अब वो पॉइंट सोर्स को कहां रखवाना चाहता है, Between the lens and the mirror, तो लेंस और मिरर के बीच में, so that the light after getting reflected by the mirror and then getting transmitted by the lens comes out parallel to the principal axis. तो यहाँ पे पॉइंट सोर्स को मैं कहाँ पे रख सकता हूँ, in between the lens and the mirrors, जिससे कि जो भी लाइट है after reflected by the mirror and then getting transmitted by the lens, कोई भी लाइट रे जो मिरर से रिफ्लेक्ट होगी और फिर लेंस से ट्रांसमिट हो जाए तो वो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो। After reflection from the lens, after reflected by the mirror and then getting transmitted by the lens comes out parallel to the principal axis. वो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होनी चाहिए भाई, वो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होनी चाहिए। तो इसका डायग्राम मैं आपको बना देता हूं, उसके बाद कैलकुलेशन वाला पार्ट आप खुद से कर लीजिएगा। एज पर द क्वेश्चन यहां पे अगर हम ध्यान दें, सो एक लेंस बना लिया हमने, इससे 15 सेंटीमीटर की डिस्टेंस पे, इससे 15 सेंटीमीटर की डिस्टेंस पे एक डाइवर्जिंग मिरर। चलो बहुत बढ़िया। हम्म। सो, दोनों के बीच का सेपरेशन इन्होंने बोल दिया है 15 सेंटीमीटर का होगा, ठीक है। और इन्होंने बोला ऑब्जेक्ट को मैं कहां रखूं जिससे कि, मान लीजिए मैंने ऑब्जेक्ट को रख दिया यहां पे, जिससे कि कोई भी लाइट रे जब जाएगी तो आफ्टर द रिफ्लेक्शन वो पैरेलल होनी चाहिए प्रिंसिपल एक्सिस के। यानी कि मान लीजिए अगर कोई लाइट रे ऐसे जा रही है तो इससे रिफ्लेक्ट होके वो इधर जाएगी, यहां पे भी कोई लाइट रे गई, आफ्टर द रिफ्लेक्शन वो इधर जाएगी। तो इनका कहने का तात्पर्य यह है कि जो भी लाइट रे इधर लेंस पे आ रही है आफ्टर द रिफ्लेक्शन वो parallel to the principal axis होनी चाहिए, वो parallel to the principal axis हो। समझ गए ना बात को तुम लोग? प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल करना अपने को इसको सिर्फ। सो ये बताना है अपने को। तो ये ऑब्जेक्ट को मैं कहां पे रखूं, यही पूछा है, ऑब्जेक्ट को मैं कहां पे रखूं, where should a point source be placed between the lens and the mirror so that light after getting reflected by the mirror, light after getting reflected from the mirror pass, trans, getting transmitted through the lens, देखिए getting transmitted by the lens comes out parallel to the principal axis and it comes out of parallel to the principal axis.
बेटा जी कायदे से जो मैं समझ रहा हूं, सबसे पहले होगा रिफ्लेक्शन, उसके बाद होगा रिफ्रैक्शन। तो यहां पे जो सबसे पहला काम हो रहा है, मैंने उसको वन बोल दिया और उसको मैंने टू कह दिया। क्वेश्चन के हिसाब से इसका फोकल लेंथ 40 सेंटीमीटर देके रखा हुआ है और इसका जो फोकल लेंथ है वो कितना हो जाएगा, एक बार चेक कर लेते हैं। लेंस का फोकल लेंथ जो है 25 सेंटीमीटर, 25 सेंटीमीटर, ठीक है। सबसे पहले क्या होगा? सबसे पहले होगा सर रिफ्लेक्शन। सबसे पहले होगा रिफ्लेक्शन। रिफ्लेक्शन से एक वर्चुअल इमेज बनती है बेटा, यहां पे रिफ्लेक्शन से एक वर्चुअल इमेज बनती है यहां पे इधर। आफ्टर दिस रिफ्लेक्शन एक वर्चुअल इमेज यहां पे बन चुकी है, ठीक है। और अब जरा ध्यान से सुना इस बात को, बड़ी इंपॉर्टेंट बात बोलने जा रहा हूं मैं। यहां पे I1 मैंने नाम दिया इसको क्योंकि मैं समझ गया कि भाई इमेज बन रही है I1 वाली। हम्म, अब सुनना, ये जो I1 है, ये I1 इस लेंस के लिए एज अ ऑब्जेक्ट काम करेगा। सो यहां पे I1 is the image formed by the mirror, I1 is the image formed by mirror, जो कि हम फाइंड आउट कर सकते हैं शायद, है ना। I1 is the image formed by the mirror, ठीक है। और so I1 is the act as an object for lens, object for lens. Lens के लिए I1 object की तरह काम कर रहा है। यहां पे लाइट रे जो है पैरेलल टू द प्रिंसिपल हो गए हैं, यानी कि ray parallel to principal axis, that means image बनती है कहां पे? इंफिनिटी पे। यही समझ आ रहा है मुझे भाई। Light ray parallel to the principal axis का क्या मतलब होता है? Light ray parallel to the principal axis का मतलब यह है कि जो फाइनल इमेज बनेगी वो कहां पे बनेगी? इंफिनिटी पे। ऑब्जेक्ट लेंस के लिए ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस कितनी हो गई सर? ये वाली, यहां से लेके यहां तक, ये कहलाती है object distance for the lens. कितना हो जाएगा ये ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, वो तो देखना पड़ेगा सर, ठीक है। असल में ये ऑब्जेक्ट मान लीजिए एक्स डिस्टेंस पे रखा गया है फ्रॉम द लेंस, और यहां से जो भी बनेगी इसकी डिस्टेंस वो हमें देखनी पड़ेगी। हम्म, अच्छा भाई ये जो यू है वो कितना हो जाएगा बेटा? ये जो यू है वो कितना हो जाएगा सर? I1 जो है image form by the mirror है and I1 act as an object for the lens. Final image, since the final image formed by the lens is at infinity, formed by lens is at infinity, therefore for the lens object should be placed at focus, therefore for lens object should be placed at, object should be placed at focus of lens. सही बात है बेटा। इमेज जो है इंफिनिटी पे तभी बनती है जब ऑब्जेक्ट को फोकस पे रखा जाता है। तो लेंस से इमेज इंफिनिटी पे बनती है तो ऑब्जेक्ट को कहां रखा होना चाहिए? लेंस के फोकस पे। यानी कि ये जो डिस्टेंस u आ रही है, ये जो डिस्टेंस u आ रहा है, ये f यानी f2 यानी कि 25 सेंटीमीटर के बराबर होगा। बेटा जी ये ऑलरेडी 15 सेंटीमीटर है, तो ये बचा कुचा डिस्टेंस हो जाएगा कितना? 10 सेंटीमीटर का। समझदार प्राणी सब बात समझते हैं ना। ये ऑलरेडी 15 सेंटीमीटर, तो बचा कुचा कितना हो जाएगा? 10 सेंटीमीटर का हो जाएगा। ये डिस्टेंस x है। बेटा मुझे मिरर से जो इमेज बन रही थी उसका डिस्टेंस पता चल गया है। मिरर से जो इमेज बन रही थी मुझे उसका डिस्टेंस पता चल चुका है। मिरर से ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस पता चल चुकी है, तो क्या मैं ये पता कर सकता हूं, मतलब सॉरी फोकल लेंथ मुझे पता है, तो क्या मैं x फाइंड कर सकता हूं? कर तो सकते हैं सर। ये बात समझे तुम कि लेंस जो है वो फाइनल इमेज इंफिनिटी पे बना रही है, मतलब कि फाइनल इमेज अगर इंफिनिटी पे बनती है तो ऑब्जेक्ट को कहां रखना चाहिए? फोकस पे रखना चाहिए। तो लेंस अगर फाइनल इमेज इंफिनिटी पे बना रही है तो ऑब्जेक्ट कौन था लेंस के लिए? I one था ना, वो कहां होना चाहिए? फोकस पे होना चाहिए। तो लेंस से उसकी डिस्टेंस जो होगी वो 25 सेंटीमीटर, जो उसके फोकल लेंथ के बराबर है। ये ऑलरेडी सेपरेशन 15 सेंटीमीटर का था, तो ये सेपरेशन कितना हो जाएगा? 10 सेंटीमीटर का हो जाएगा। अब आप देखें तो मिरर से I one की डिस्टेंस हो गई 10 सेंटीमीटर, मिरर से ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस हो जाएगी x, मिरर का फोकल लेंथ पता है, तो अब हम मिरर फॉर्मूला लगा सकते हैं। मिरर फॉर्मूला लगा के हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। सो बेटा यूजिंग मिरर फॉर्मूला, अब देखो यहां का काम मैं आप पे छोड़ दूं। सो मिरर फॉर्मूला लगाना है, थोड़ा सा विचार करना है। One by V plus one by U is equals to one by F करके आप बोलो जरा ऑब्जेक्ट कितने डिस्टेंस पे है? एक्स पे, तो यू का जो वैल्यू हो जाएगा बेटा माइनस का एक्स हो जाएगा, वी का वैल्यू तो 10 सेंटीमीटर और फोकल लेंथ 40 सेंटीमीटर। हाँ चलिए भाई बात बन जाएगी। एक्स का वैल्यू देखिए क्या आ रहा है। जब हमने वैल्यूज पुट करी तो वन बाई टेन माइनस का one by x is equals to one by forty, so one by x is equals to one by ten minus का वन बाई फोर्टी। एलसीएम तो 40 ही बनेगा। आओ जरा अगले पेज पे कर देते इसको, एक मिनट रुको, ये कहाँ आ गए हम लोग? हाँ चले, so 1 by x equals to 1 by x is equals to 1 by 10 minus का 1 बाय 40, एलसीएम तो 40 ही बनेगा इसका, 10 फोर ज़ा 40 माइनस फोर्टी वन ज़ा 40, 3 divide by 40, 1 by x. So x का वैल्यू बनता है 40 divided by 3 centimetre. This is the distance of the object from the mirror. This is the distance of object from mirror. Lens से अगर ये डिस्टेंस जाननी है किसी को, सो वो भी बता सकते हो। Distance of object from lens, from lens कितना हो जाएगा बोलो? X dash is equals to 15 minus का x, x dash equals to 15 minus का, भाई बोल दो जरा, x की जगह 40 बाई 3 कर दिया जाए, सो 40 डिवाइड बाय 3, 15 थ्री ज़ा 45 होते हैं, तो ये हो जाएगा 45 माइनस का 40 डिवाइडेड बाय 3, सो x dash हो जाएगा 5 डिवाइड बाय 3 सेंटीमीटर। तो लेंस से डिस्टेंस पूछेगा वो भी बता देंगे, मिरर से डिस्टेंस पूछेगा वो भी बता देंगे, तो भैया सारी बातें तो हम इसको बता ही देंगे। सो ये कहानी हुई है भाई अपनी, ठीक है। तो आप एक काम करो, मैं एक चीज को डिलीट कर देता हूं बीच में से। चलिए यहां तक तो सब बढ़िया था, हाँ यहां से आइए, ये आपका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 63 की कहानी चल रही थी ना अभी अपने पास। चलिए क्वेश्चन नंबर 63 आंसर यहां से छापना शुरू करेंगे सभी लोग, फटाफट से नोट कर लो यार। क्वेश्चन टफ नहीं है, क्वेश्चन सिंपल है, बस एक बार कॉन्सेप्ट अगर पता है तो कैसा भी क्वेश्चन वो हमें दे दे, हम उस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं बेटा। ठीक है, ठीक है, यहां पे आइए, ये सारी बातें छाप लीजिए तुरंत प्रभाव से, फटाफट से। और ये सारी बातें अगर छाप ली है तो बहुत बढ़िया, बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 64 की ओर। चलें आगे, ओके। क्वेश्चन 64 भी कुछ इसी पॉइंट तय है बेटा। एक कन्वर्जिंग लेंस आपको दे दिया है जिसका फोकल लेंथ 15 सेंटीमीटर होगा और एक कन्वर्जिंग मिरर जिसका फोकल लेंथ 10 सेंटीमीटर होगा, जो कि 50 सेंटीमीटर दूर रखे हुए हैं with common principle, same principal axis रहेगी। एक पॉइंट सोर्स को प्लेस किया है in between the lens and the mirror at a distance of 40 centimetre from the lens. एक पॉइंट सोर्स को क्या किया, एक पॉइंट सोर्स को प्लेस कर दिया है in between the lens and the mirror at a distance of 40 centimetre from the lens, lens से 40 डिस्टेंस पे, and from the 10 centimetre from the mirror. Find the locations of the two images formed. बेटा दो इमेजेस फॉर्म होगी, उनकी लोकेशन आपको बतानी है। तो यहाँ पे कन्वर्जिंग लेंस, कन्वर्जिंग लेंस समझते हो, कॉन्वेक्स लेंस की बात हो रही है, और एक कन्वर्जिंग मिरर जो कि कौन सा है बेटा, कॉन्केव है, हाँ उसकी बात हो रही है। So now you have two types of, uh, one lens and one mirror, दोनों के लिए फोकल लेंथ दे रखा है और दोनों एक दूसरे से 50 सेंटीमीटर की दूरी पे रखे गए हैं।
तो आपसे नंबर ऑफ जो इमेजेस फॉर्म हो रही है उनकी लोकेशन बताइए, है ना, जो इमेजेस फॉर्म हो रही है उनकी लोकेशन बताइए। पहली बात हमें यह समझना पड़ेगा कि क्या सिर्फ एक इमेज बनेगी या फिर हो सकता है दो इमेजेस भी बन जाए। सो, उसके लिए मैंने क्या किया, सबसे पहले तो हमारा वो जो कॉन्वेक्स लेंस था वो बना दिया यहाँ पे। सो कॉन्वेक्स लेंस बनाने के बाद अब बारी आती है कि मैं कन्वर्जिंग मिरर भी बना दूं। तो ये कन्वर्जिंग मिरर कुछ इस प्रकार से बनेगा, इट्स अ कॉन्वेक्स लेंस, ठीक है, कॉन्वेक्स मिरर सॉरी। तो लेंस और मिरर की बातें इतनी बार आ जाती है कि कंफ्यूज हो जाते हैं कभी कभार, ठीक है। अब यहां पे इन्होंने बोला है कि बीच में एक पॉइंट सोर्स को रख दिया जाता है ऐसा, यहां पे अभी तो बोला है दोनों के बीच का सेपरेशन 50 सेंटीमीटर है, लेकिन सोर्स को आपने जो रखा है वो ऐसे रखा है कि वो सोर्स 40 सेंटीमीटर पे है from the lens. So mirror से कितना हो जाएगा बेटा, 10 सेंटीमीटर हो जाएगा, बोलने वाली बातें नहीं है। अब इस सोर्स से जो इमेजेस बनेगी उसके बारे में थोड़ी सी चर्चा करनी थी अपने को। इस सोर्स से जो इमेजेस बनेगी उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कशन हमें करना पड़ेगा। हाँ, सो यहां पे क्या होगा, इधर से लाइट जाएगी, टकराएगी, हम्म, इधर से लाइट जाएगी, टकराएगी, यहां पे आएगी। यहां पे आने के बाद इसका भी काम वही है बेटा, क्या करना है, कन्वर्ज करता है, कन्वर्ज करके हो सकता है वो यहां पे इमेज बना देगा। इसने ऐसा कुछ बोला क्या कि लेंस से पास होने के बाद light rays parallel to the principal axis हो जाएगी? क्या कहीं पे भी इस बात का जिक्र किया कि after the reflection light rays parallel to the principal axis होगी? कहीं ऐसी बातें नहीं बोली है, तो हम भी ज्यादा दिमाग नहीं लगाएंगे बेटा जी। यही वाली बात यहां के लिए भी वैलिड हो सकती है, ऐसे करके, और यहां से भी एक इमेज इधर बना दी, ठीक है। सो आप देख रहे हो दो लाइट रेज निकल रही है और ये दोनों लाइट रेज की बातें हमने यहां पे डिफाइन कर दी है। सो आप ध्यान से देखें तो ये तो दूर चली गई, ये तो क्या होगी, दूर चली गई। हम्म, अच्छा कन्वर्जिंग मिरर है तो कन्वर्ज करेगा, ये तो डाइवर्ज कर रहा था इनको। सो डायग्राम कुछ और बनेगा यार इसका ना, इसका डायग्राम कुछ और बनेगा यार। कन्वर्जिंग मिरर है, कन्वर्ज करना चाहेगा ये तो।
रुको एक मिनट, मैं चेक कर लेता हूं कि ये किस टाइप से बनेगा, क्योंकि पॉइंट सोर्स को बीच में रखा है तो बेसिकली जो इमेजेस बनने वाली है उसके बारे में चर्चा करते हैं। Location of the two images, दो इमेजेस बनने वाली है, है ना। इसने बोला है दो इमेज बनेगी भैया, तो दो इमेज कौन कौन सी बन सकती है? एक इमेज बन सकती है कि फोकल लेंथ कितना है, 15 सेंटीमीटर। रुको एक मिनट, रुको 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 रुको, मिरर का फोकल लेंथ जो है इसको मैं 1 बोल देता हूं। सो एफ वन तो है 10 सेंटीमीटर, हाँ समझ रहा हूं मैं, है ना। क्या होगा, फोकल लेंथ मिरर का 10 सेंटीमीटर पे है और एफ टू जो हो जाएगा लेंस का वो 15 सेंटीमीटर हो जाएगा। मतलब कि ये जो ऑब्जेक्ट है इसको आपने कहां रखा है, 40 सेंटीमीटर पे रखा है, मतलब कि मतलब कि मतलब कि लेंस मिरर के फोकस पे रखा है आपने इसको। फोकस पे जब आपने रखा है तो फिर तो लाइट रे भैया आफ्टर द रिफ्लेक्शन क्या हो जाएगा, parallel to the principal axis. After the reflection parallel to the principal axis, ठीक है, और आफ्टर रिफ्लेक्शन ऐसा। देखो भाई ऐसी कुछ कहानी बन सकती है। And the reason is being कि यहां पे ऑब्जेक्ट को कहां रखा हुआ है, मिरर के फोकस पे रखा है। जब भी ऑब्जेक्ट को मिरर के फोकस पे रखोगे ना तो फिर तो बात ऐसी बनेगी कि इमेज जो आफ्टर रिफ्लेक्शन लाइट रेज होती है वो parallel to the principal axis हो जाती है। ये तो रूल भी है यार। देखिए ना, 40 सेंटीमीटर का डिस्टेंस है लेंस और मिरर के बीच में, लेंस से 40 सेंटीमीटर यानी कि मिरर से कितने सेंटीमीटर, 10 सेंटीमीटर पे रखा है ऑब्जेक्ट को। 10 सेंटीमीटर यानी कि फोकल लेंथ, यानी कि ऑब्जेक्ट को फोकस पे रखा है मिरर के। अगर ऑब्जेक्ट के, ऑब्जेक्ट को मिरर के फोकस पे रख दिया जाता है तो लाइट रेज जो निकलती है ऑब्जेक्ट से आफ्टर द रिफ्लेक्शन वो parallel to the principal axis हो जाती है। तो रूल है। तो भाई यहां पे लाइट रे पैरेलल जा रही थी, पैरेलल जा रही थी और यहां पे जाके मिल गई। कोई भी लाइट रे जो parallel to the principal axis आ रही है तो वो कहां पे मिलेगी साहब पे सर, उसके फोकस पे, लेंस के फोकस पे मिलेगी आगे। सो, कोई भी लाइट रे जो कि parallel to the principal axis है आफ्टर द रिफ्लेक्शन वो कहां पे मिलेगी, लेंस के फोकस पे मिलेगी आके। ऐसे ही होता है ना भाई, लेंस को क्या पता, लेंस के लिए तो भाई वही बात होगी कि सर ऑब्जेक्ट जो है कहीं इंफिनिटी पे है, पैरेलल लाइट रेज आ रही है उसके पास तो। सो, लेंस को ऐसा लगता है कि अगर पैरेलल लाइट रेज आ रही है तो ऑब्जेक्ट कहां पे होगा, कहीं इंफिनिटी पे होगा। सो, यहां पे इमेजेस जो फॉर्म होने वाली है वो कौन कौन सी होगी। एक तो सर मिरर की वजह से हमें ये लगता है कि फाइनल इमेज इंफिनिटी पे बननी चाहिए थी, बीच में एक लेंस आ गया, लेंस आने की वजह से अब क्या होगा, यहाँ पे इमेज जो है आफ्टर द रिफ्रैक्शन वो उसके फोकस से पास हो जाएगी। तो भाई वही चीज होगी, उसका फोकस पॉइंट वहां पे आ जाएगा जो कि 15 सेंटीमीटर का होगा। तो देखिए भाई क्या यही आंसर है इसके, चेक कर लो फटाफट से, आपको कुछ लग रहा है तो।
ठीक है ना भाई, ये बात समझ आ रही है ना आप लोगों को कि हो क्या रहा है इसमें असल में? मैं बस इतना कह रहा हूं कि पहला केस ये हो सकता है कि जहां पे पहले लाइट रे गई, मिरर पे टकराई, मिरर पे टकराने के बाद वो पैरेलल हो गई टू द प्रिंसिपल एक्सिस। वजह क्या है ये? वजह सिर्फ इतनी सी है कि ये जो ऑब्जेक्ट है इस मिरर के फोकस पे रखा हुआ है, और जब भी ऑब्जेक्ट को फोकस पे रखा होता है तो जब लाइट रे वहां से निकलती है तो after the reflection parallel to the principal axis होती है, तो ये लाइट रे बन गई पैरेलल। ये रूल होता है, पता होना चाहिए सबको। अब ये पैरेलल रेज गई लेंस के पास में, लेंस को मिलती है पैरेलल रेज। लेंस को कौन सी रेज मिल रही है? पैरेलल रेज मिल रही है। और लेंस का भी एक रूल है कि अगर उसके ऊपर पैरेलल रेज आती है तो वो आफ्टर द रिफ्लेक्शन कहां पे मिलती है? फोकस पे मिलती है बेटा जाके। तो आफ्टर द रिफ्लेक्शन वो फोकस पे मिल जाएगी, यानी कि आपकी जो फाइनल इमेज होगी, जो आपके पास फाइनल इमेज फॉर्म होगी वो कहां पे होगी? फोकस पे हो जाएगी। सो फाइनल इमेज आपकी फोकस पे फॉर्म हो रही है, और बेटा जिसका जो डिस्टेंस होगा फ्रॉम द लेंस वो हो जाएगा कितना? 15 सेंटीमीटर का। कितना हो जाएगा वो? 15 सेंटीमीटर का हो जाएगा। तो पहला वाला केस हो गया हमारे पास, ठीक है। इसमें final image formed at focus of the lens, formed at focus of the lens. हाँ जी, तो इसमें कितनी डिस्टेंस आ जाएगी? तो इसमें v हो जाएगा 15 सेंटीमीटर। चलिए भी, ये पहला केस हो गया हमारे पास, पहली इमेज बन गई अपने पास। इसने क्वेश्चन में क्या बोला? Find the locations of the two images. पहली इमेज बन चुकी है, अब लाइट है भाई, लाइट का कोई रूल तो नहीं होता कि इधर ही जाएगी सिर्फ, लाइट तो भैया इधर भी आएगी। तो ये पहला केस हुआ है जिसमें कि वो मिरर से टकरा के फिर इमेज बन रही है। दूसरा केस आएगा जिसमें लाइट रे डायरेक्टली लेंस के ऊपर गिरेगी आके। आइए जरा ये वाला केस भी देख लेते हैं, इसको सबको हटा देते हैं। केस नंबर 2 बेटा, यहां पे कहानी थोड़ी सी डिफरेंट होने वाली है। फिर से मैं वो डायग्राम को बना देता हूं फटाफट से, ताकि हमारा टाइम, हमें चीजें समझ आए, बार बार पन्ने नहीं पलटने चाहिए अपने को, है ना। हाँ चलो, अब यहां पे देखिए दोनों के बीच का सेपरेशन तो 50 सेंटीमीटर का दे ही रखा था, लेकिन ये भी हमें पता है कि ऑब्जेक्ट को रखा है यहां पे, ऑब्जेक्ट को यहां पे रखा है which is at a distance of 40 centimetre. ठीक है, ये ऑब्जेक्ट 40 सेंटीमीटर पर रख दिया। बेटा जी यहां से जो लाइट आएगी लेंस के ऊपर, यहां से लेंस के ऊपर जो लाइट आ रही है, क्या होगा? आफ्टर द रिफ्लेक्शन लेंस वहां पे ये क्या करेगा? कन्वर्ज कर देगा इसको। आफ्टर द रिफ्लेक्शन लेंस इसको क्या करेगा? कन्वर्ज कर देगा इस पर्टिकुलर पॉइंट पे। सो यहां पे बनती है मेरे पास एक इमेज, लेकिन ये फोकस नहीं होगा बेटा, है ना, ये फोकस नहीं होगा भैया। इस लेंस का फोकल लेंथ होता है कितना, कितना है एक बार चेक कर लेता हूं मैं। इसका फोकल लेंथ है 15 सेंटीमीटर का। सो, आप डायरेक्ट लेंस फॉर्मूला लगा लीजिए। पहला केस तो हो ही गया था, दूसरा केस बेटा मैं ये बनाने जा रहा हूं। इसमें हमने क्या किया, लेंस फॉर्मूला लगाया जिसमें कि u का वैल्यू हो जाएगा कितना, 40 सेंटीमीटर माइनस का v मुझे कैलकुलेट करना है और फोकल लेंथ हो जाएगा 15 सेंटीमीटर का, ठीक है। U 40 सेंटीमीटर, भाई लाइट रे इधर आ रही है तो ये माइनस का हो जाएगा, फोकल लेंथ बेटा 15 सेंटीमीटर और v मुझे कैलकुलेट करना है, तो 1 by v minus 1 by u, 1 by v minus 1 by u is equals to 1 by f हो जाएगा। So 1 by v minus minus का 1 by 40 is equals to 1 by 15. So 1 by v is equals to 1 by 15 minus 1 by 40. देखो जरा, ये बात शायद आपको समझ आ रही होगी। एलसीएम लेना पड़ेगा इसका। So 1 by v is equals to कितना हो जाएगा ये 15 इंटू 40, ठीक है चलेगा भाई। यहाँ पे 40, यहाँ पे 15, कितना हो जाएगा ये 25, हाँ इतना ही होता है, हाँ सर, डिवाइड बाय 15 इंटू 40, 5 5 25, 5 3 15, 5 8 40, 8 3 24। तो 1 by v is equals to 1 by 24, यानी कि v का वैल्यू हो जाएगा 24 सेंटीमीटर। सेकंड वाले केस में इमेज फॉर्म हो रही है बेटा 24 सेंटीमीटर पे। सेकंड वाले केस में इमेज कहां पे फॉर्म हो रही है बेटा, 24 सेंटीमीटर पे। सो ये कहानी बन रही है भाई। अब आपको थोड़ा सा मैं इसी डायग्राम में सारी बातें क्लियर करते चलता हूं। जैसे कि पहला सिचुएशन हुआ, इमेज बनी 24 सेंटीमीटर पे, ये हमारी V2 वाली इमेज बन रही है, ठीक है, ये V2 हो जाएगा, या चलिए मैं इसको I2 बोल देता हूं। और पहला केस क्या था बेटा, पहले वाले केस के हिसाब से लाइट यहां जाती थी, पैरेलल होती थी प्रिंसिपल एक्सिस के, ये पहला वाला सिचुएशन था, है ना। चलिए भाई, और ये आफ्टर द रिफ्लेक्शन यहाँ पे आ रही थी, ये डिस्टेंस कितनी होगी, ये I1 था बेटा, and this distance will be your 15 centimetre. So ये दो इमेजेस फॉर्म हो रही है, दो तरीके हैं बेटा। पहले तरीके में तो यह था लाइट जा रही है मिरर पे parallel to the principal axis, जो यहां पे आके मिल रही है। दूसरा केस था डायरेक्टली लेंस के ऊपर गिर जाए लाइट आके और इमेज यहां पे बन जाए। सो, दोनों केसेस में मैंने इमेज जो बन रही थी, दो इमेजेस बननी थी बेसिकली यहाँ पे, एक आफ्टर द रिफ्लेक्शन और एक डायरेक्टली आफ्टर द रिफ्रैक्शन। तो दोनों इमेजेस यहाँ पे इसमें मैं बना दी है, बाकी आपको छापना है तो यहां से नोट कीजिएगा सारी बातें, इसमें सब कुछ डिफाइन किया। ये सिंगल डायग्राम बनाए ताकि आपको चीजें समझ आए। सो इस केस में इमेज बनती है 15 सेंटीमीटर पे, ये पहला केस हो गया बेटा अपने पास।
इमेज कहां पे बन रही है? 15 सेंटीमीटर पे। ये पहला केस हो गया। और उसके बाद इधर आएंगे तो ये हमारा सेकंड केस होता है जिसमें लेंस से लेंस के ऊपर डायरेक्टली लाइट रे इंसिडेंट करती है, उसका रिफ्लेक्शन होता है, सो इमेज बनती है 24 सेंटीमीटर पे। क्या ये बात सभी को समझ आती है? क्या इसमें कोई शक तो नहीं, कोई समस्या भी नहीं, कोई परेशानी भी नहीं? और अगर ये सबने छाप लिया है, सबने नोट कर लिया है, तो चलिए भैया ये कहानी क्वेश्चन नंबर 64 की समाप्त करते हैं। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 65 की ओर। और बेटा जी क्वेश्चन 65 कह रहा है consider the situation described in the previous problem, where should a point source be placed on the principal axis so that the two images formed at the same place. फिर से आपको वही पुराना डायग्राम कंसीडर करना है। तो एक बार पुरानी बातों को मैं यहां ले आता हूं ताकि मेरा काम आसान हो जाए। देखो मेरे पास तो ऑप्शन है, बट आपको तो फिर से बनाना पड़ेगा, मक्कारी मत करना, बना लेना चुपचाप, ठीक है। चलिए भाई, तो फिर से मेरे पास वो डायग्राम आ गया और मुझसे पूछ रहे कि इस बार ऑब्जेक्ट को कहां रखे। इस बार उसने नहीं बोला ऑब्जेक्ट को रखने के लिए, इस बार मुझसे पूछा गया कि मैं ऑब्जेक्ट को कहां रखूं जिससे कि मुझे इमेज वहीं मिले जहां पे ऑब्जेक्ट को रखा गया है। सवाल यही है कि अब ऑब्जेक्ट को मैं कहां रखूं जिससे कि जहां पे इमेजेस बन रही थी, दो इमेजेस बनेगी, ये पता है अपने को, ये मैं जानता हूं कि दो इमेजेस बनेगी, लेकिन वो दोनों इमेजेस सेम पोजीशन पे होनी चाहिए, ये मैं चाहता हूं। तो बेटा दो केस थे, याद आ रहा है आपको। मान लीजिए ऑब्जेक्ट को मैंने रखा यहां पे, मान लीजिए ऑब्जेक्ट को मैंने रखा यहां पे, दो केसेस थे, आप ही ने मुझे बोला था। ऑब्जेक्ट को जब मैंने यहां पे रखा, ये फोकल लेंथ ऊपर लिख देता हूं, है ना, ये फोकल लेंथ ऊपर लिख देता हूं। इसकी फोकल लेंथ थी 15 सेंटीमीटर, इसकी फोकल लेंथ थी 10 सेंटीमीटर। मान लीजिए ऑब्जेक्ट को बीच में कहीं, अरे मुझे नहीं पता कहां है, बिल्कुल सेंटर पे भी नहीं, आगे पीछे थोड़ा सा, तो ऑब्जेक्ट की जो डिस्टेंस होगी वो तो u हो जाएगा बेटा फ्रॉम द लेंस. ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस हो जाएगा u from the lens. Object से लाइट रे जाएगी, ऑब्जेक्ट से लाइट रे जाती है, बिल्कुल जाती है, एंड आफ्टर द रिफ्रैक्शन वो कहीं पे इमेज बना देती है, जैसा कि आपने देख लिया, इधर बन रही है। इसको मैंने नाम दे दिया, कुछ भी इमेज बन रही है जेट से, इसको नाम दे दिया I one. बोलने में क्या जा रहा है ना। चलिए भाई बहुत बढ़िया, उसको मैंने नाम दे दिया I one. अब ये तो एक पहला केस हो गया था बेटा जिसमें डायरेक्टली लाइट रे लेंस पे गिरती थी, जिसका फाइनल इमेज बनता था। बहुत बढ़िया, यहां तक तो कोई शक नहीं, कोई समस्या भी नहीं।
ठीक है, हाँ। अब दूसरी इमेज कैसे बनेगी? दूसरी इमेज बनती है जब वो मिरर के ऊपर गिरती है लाइट रे। तो लाइट रे को मिरर के ऊपर गिराओ भैया, तो ये गई लाइट रे मिरर के ऊपर, ये गई लाइट रे मिरर के ऊपर। बेटा जी इसकी टेंडेंसी है कि आफ्टर द रिफ्लेक्शन वो क्या होगा, कन्वर्ज करेगा, कन्वर्ज करेगा, यानी कि मिरर ने बनाई इमेज यहां पे, इसको मैंने नाम दे दिया लेट से आई। क्या हुआ बेटा, पहला सिचुएशन था जिसमें कि लाइट रे डायरेक्टली लेंस के ऊपर गिरी, जिसकी इमेज बन गई I one यहां पे। अब दूसरा वाला केस याद करो जिसमें पहले मिरर के ऊपर लाइट गिरती थी, लाइट गिरती थी मिरर के ऊपर, मिरर से रिफ्लेक्ट होके जो लाइट रे आती थी, मिरर से रिफ्लेक्ट होके जो लाइट रे आती थी वो इसके लिए ऑब्जेक्ट का काम करती थी। याद आ रही पुरानी बातें कुछ? याद आ रहा है कुछ पुरानी बातें? पहला केस हो गया बेटा जिसमें मैंने डायरेक्टली लेंस के ऊपर गिराया, उससे इमेज बन गई। बहुत बढ़िया सर, मजा ही आ गया। चलो डायग्राम तो बहुत है अपने पास, हेल्प करेंगे ही करेंगे, है ना। चलिए ये हो गया। अब इसमें इन्होंने बोला है कि साहब पहला सिचुएशन हो गया, दूसरे सिचुएशन में मिरर के ऊपर लाइट गिरी, लेकिन इस बार ये ऑब्जेक्ट फोकस पे नहीं है, कहीं और है, फोकस पे नहीं है ये ऑब्जेक्ट, कहीं और है। तो लाइट रे गिरी, कन्वर्ज हो गई, लाइट रे गिरती है, कन्वर्ज होती है और यहां पे एक इमेज बनती है। ये इमेज, ये इमेज काम करेगा as a object for this lens. ये इमेज काम करेगा as a object for the lens. तो यहां पे लिखता हूं I is the image formed by the mirror, formed by mirror. I act as an object, act as an object for lens. ये एज अ ऑब्जेक्ट काम करेगा लेंस के लिए। यहां से भी जो लाइट रे इधर गिरेगी इस पे आके, वो उससे जो फाइनल इमेज बनेगा वो I three होगा, जो कि फिर से मैं चाहता हूं यहीं पे बने। यानी कि यहां से आने वाली लाइट रे इधर आके फिर से कन्वर्ज होंगी और यहां पे एक और इमेज बनेगी। मतलब I one और I three are the final images, I one and I three are the final images बेटा। I one and I three are the final images that are formed at the same place, that are formed at Same place. दोनों के दोनों कहां पे? सेम प्लेस पे बने हैं। बहुत बढ़िया, अच्छा लग रहा है देख के, सब कुछ समझ आ रही है बातें। तो पहले तो क्या हुआ कि सर ऑब्जेक्ट से डायरेक्टली लाइट रे गिरी तो उससे इमेज बन गई I one, final image बनी एक तो। सेकंड केस में पहले लाइट रे गई किसके पास? मिरर के पास। मिरर से रिफ्लेक्ट होके यहां पे आई, अब इससे भी जो लाइट रे गिरेगी वो यहां पे आएगी। समझे बात को? हाँ सर समझे बात। I one और I three are the final images जो बन रही है और ये एक ही जगह पे बन रही है, आपको दिख रहा है। लेंस सेम है, लेंस के फोकल लेंथ में चेंज नहीं होगा, बट आप जरा ध्यान से देखिए तो क्या आपको V1 और क्या आपको V3 same लग रहे हैं क्या? सर सेम ही तो होंगे। क्यों? क्योंकि दोनों सेम जगह पे है। दोनों सेम जगह पे होने की वजह से V1 is equal to V3 हो जाएगा। दोनों के लिए बेटा फोकल लेंथ तो सेम ही है, तो क्या दोनों के लिए जो ऑब्जेक्ट की पोजीशन है वो सेम नहीं होनी चाहिए? सोच के देखो, दोनों इमेजेस के लिए इमेज पोजीशन सेम है क्योंकि एक ही जगह पे बन रही है दोनों इमेजेस। दोनों इमेजेस एक ही जगह पे बन रही है तो दोनों का पोजीशन सेम होगा। सेम लेंस से बनती है इसलिए फोकल लेंथ भी सेम होगा। As per the lens formula one by V minus one by U is equal to one by F. बोल बेटा, दोनों के लिए v same, दोनों के लिए f same, तो क्या दोनों के लिए u same नहीं होना चाहिए? तो ये कंपलसरी हो चुका है अब। दोनों के लिए इमेज पोजीशन सेम, दोनों के दोनों सेम लेंस से बने तो फोकल लेंथ भी सेम। तो अब ये कंपलसरी हो चुका है कि दोनों का ऑब्जेक्ट डिस्टेंस भी सेम होना चाहिए। मतलब दोनों इमेजेस की जो ऑब्जेक्ट्स है ना, जिनसे वो बनी थी, वो एक ही जगह पे होनी चाहिए। Therefore, therefore u has to be same for both. U has to be same. U को सेम होना पड़ेगा दोनों के लिए। मतलब एक इमेज I1 O की वजह से बन रही थी, एक इमेज I3 I की वजह से बन रही थी। मतलब कि ये I और O सेम पोजीशन पे होने चाहिए। हाँ, पहले हमें पता नहीं चल रहा था इसके बारे में, इसलिए हमने अलग-अलग बना दिया। पहले हमें इसके बारे में पता नहीं चल रहा था, इसलिए हमने अलग-अलग बना दिया। लेकिन जब मैंने ये बात करी तो मुझे समझ आया कि आई और ओ को सेम पोजीशन पे होना पड़ेगा। इसीलिए अब ये डायग्राम को रीड्रॉ करेंगे, नया डायग्राम बनाएंगे। लेकिन उससे पहले आप विचार करो कि वो नया डायग्राम कैसा बन सकता है। एक बार आपको वो मिल गया तो आपका आंसर यहां से आ जाएगा। नया डायग्राम बनाओ फटाफट से। बनाया क्या? अरे रीड्रॉ करते हैं, ये सही डायग्राम नहीं है, ये हमें बाद में पता चला। ये सही डायग्राम नहीं है, ये हमें बाद में पता चल रहा है। बाद में जाके हमें ये पता चला कि भाई अगर दोनों इमेजेस सेम पोजीशन पे बनेगी तो दोनों का इमेज पोजीशन जो है वो सेम होना चाहिए। जैसे दोनों सेम लेंथ से बन रही है तो दोनों का फोकल लेंथ भी सेम होना चाहिए। और तो और दोनों के लिए अगर v और f सेम है तो दोनों का u ऑब्जेक्ट डिस्टेंस भी सेम होना चाहिए था। यानी कि दोनों इमेजेस के जो ऑब्जेक्ट है वो एक ही जगह पे होने चाहिए थे तो ही बात बन सकती थी। तो आपने तो अलग-अलग जगह पे बनाया है। I1 किससे बना? O की वजह से। I3 किसकी वजह से बना? I की वजह से, है ना। I3 क्यों बोल रहे इसको, I2 बोल देते।
अरे चलो छोड़ो, कोई बात नहीं। I three पता नहीं क्यों बोल रहे, आई टू बोल देते तो भी अच्छा था। चलो छोड़ो, आई टू को खा गए हम लोग, है ना। सो बेटा जी I three बनता है आई की वजह से, I one बनता है ओ की वजह से। अगर दोनों सेम पोजीशन पे तो यहां पे इन दोनों को भी सेम पोजीशन पे होना चाहिए था, मतलब आई और ओ एक ही जगह पे बनेंगे। तो आइए जरा डायग्राम को मैं रीड्रॉ कर देता हूं, कुछ इस प्रकार से बनाता हूं, ये सब हटा दें। तो डायग्राम हमने रीड्रॉ किया, जो सही डायग्राम है अब वो बनाने जा रहे हैं। तो यहां पे हमारे पास वो लेंस होना चाहिए था, ये इसका प्रिंसिपल एक्सिस हो गया। यहां पे हमारे पास वो मिरर होना चाहिए था, ठीक है। सो ये कुछ ऐसा करके, हाँ। और हमें ये पता होगा कि अगर अब मैं ऑब्जेक्ट को यहां बीच में रख दूं, सो एक लाइट रे ऐसे जाएगी, एक लाइट रे ऐसे जाएगी, एक लाइट रे इधर भेज दो और एक लाइट रे इधर भेज दो। सो ये इमेज बनती है उसकी। हाँ, तो ये हो गया I one जो कि ओ की वजह से बनता है, और यहां से जो लाइट गई है आई को भी यहीं पे बनना चाहिए। उसके लिए बेटा ये अपने पाथ को रिट्रेस करेगा। फिर जहां पे ऑब्जेक्ट है वहीं पे अगर इमेज बन रही है तो समझ लीजिए कि ये अपने पाथ को रिट्रेस कर रहा है, और ऐसा तभी हो सकता है जब ये प्लेस्ड हो कहां पे, एट सेंटर ऑफ कर्वेचर। जब ऑब्जेक्ट को रखा है सेंटर ऑफ कर्वेचर पे तभी ऐसा हो सकता है कि जहां पे ऑब्जेक्ट है वही इमेज बन रही है। तो ये सेंटर ऑफ कर्वेचर पे, यानी कि इसकी जो डिस्टेंस होगी फ्रॉम द मिरर वो हो जाएगा two times of the focal length. इसका फोकल लेंथ कितना है मिरर का, टेन सेंटीमीटर, तो ये हो जाएगा टू इंटू टेन बोले तो ट्वेंटी सेंटीमीटर। मिरर का फोकल लेंथ कितना था, टेन सेंटीमीटर, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी सेंटीमीटर। बेटा जी दोनों के बीच का सेपरेशन जो है वो फिफ्टी सेंटीमीटर था, दोनों के बीच का सेपरेशन फिफ्टी सेंटीमीटर था, जिसमें से ये ट्वेंटी है तो ये बचा हुआ कितना हो जाएगा, थर्टी सेंटीमीटर। तो क्या आपको ऑब्जेक्ट का पोजीशन पता चल चुका है? क्या आपको ऑब्जेक्ट पोजीशन पता चला? It is at the thirty centimetre. ये डायग्राम जो हमने बनाया था इसमें करेक्शन होगा। करेक्शन क्या होगा कि सर यहां पे अगर I1 और I3, देखो ये हमें बाद में पता चला है, मैं बार बार बोल रहा हूं, आपने ये चीज करी उसके बाद आपको ने दिमाग चलाया कि अरे यार जब I1 I3 same position पे है तो भैया V1 और V3 को सेम होना चाहिए। दोनों इमेजेस सेम लेंस से बनाई जा रही है तो फोकल लेंथ भी सेम हो जाएगा, जिसकी वजह से दोनों के जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है वो भी सेम होने चाहिए। यानी कि I1 का ऑब्जेक्ट है O, I3 का ऑब्जेक्ट है I, दोनों का ऑब्जेक्ट डिस्टेंस सेम होना चाहिए था, इसीलिए डायग्राम को मैंने रीड्रॉ किया और यहां पे O और I को सेम पोजीशन पे लेके आया। अब बेटा I क्या था? Image form by the mirror, O क्या था? ऑब्जेक्ट था। तो जहां ऑब्जेक्ट है वहीं अगर इमेज बन रही है तो समझ जाइए कि ये कहां रखा होगा, इस मिरर के सेंटर ऑफ कर्वेचर पे। सेंटर ऑफ कर्वेचर से मिरर का डिस्टेंस होता है 2 टाइम्स ऑफ द फोकस, यानी कि रेडियस ऑफ कर्वेचर। तो बेटा ये हो जाता है 20 सेंटीमीटर। ओवरऑल सेपरेशन दोनों के बीच में 50 सेंटीमीटर है, तो ये बचा कितना? 30 centimetre. This is the distance of the object from the lens. So object should be placed at, object should be placed at 30 centimeter from lens. So lens से कितने डिस्टेंस पे रखना चाहिए? 30 सेंटीमीटर पे रखना चाहिए, तो हमारी ये बात बन जाएगी फिर। Then only both images coincide, ठीक है। So then both images coincide, ठीक है, तभी ये दोनों इमेजेस कोइंसाइड करेगी। सो ये है कहानी क्वेश्चन नंबर 65 की। अच्छा सवाल, दिमाग लगाने वाली बातें हैं, आप थोड़ा बहुत समझ गए होंगे, और अगर समझ गए हो बेटा तो बहुत बढ़िया, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे तो आप इनको कर पाए, है ना। तो ध्यान रखिएगा और प्रैक्टिस करते रहिए, खुद से भी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कीजिए, जो मैं करवा रहा हूं वो खुद से भी करना जरूरी है। ये वाला पार्ट नोट किया सभी ने? सभी ने नोट किया पक्का ना? इधर आइए फटाफट से, ये सारी बातें, ये पूरा डायग्राम वगैरह बना के ये आंसर लिख लीजिएगा। हो गया बेटा, उसको देखो हमने रीड्रॉ किया है क्योंकि हमें बाद में जाके एक बात पता चली, इसलिए हमने इस डायग्राम को रीड्रॉ किया, ठीक है। चलिए भाई आगे बढ़ते बेटा, क्वेश्चन नंबर 66 की ओर आ जाते हैं। अ कन्वर्जिंग लेंस जिसका फोकल लेंथ 15 सेंटीमीटर का है और एक कन्वर्जिंग मिरर जिसका फोकल लेंथ 10 सेंटीमीटर का है, आपने इनको 50 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर रखा हुआ है। अगर एक पिन जिसकी लेंथ 2 सेंटीमीटर है, इसको हमने प्लेस किया 30 centimetre from the lens farther away from the mirror. देखिए 30 centimetre from the lens farther away from the mirror, ऐसा नहीं कि इन दोनों के बीच में रखा है। इसका कहने का मतलब समझ रहे, farther away from the mirror मतलब कि वो लेंस से इस तरफ रखा होगा, लेंस और मिरर के बीच में नहीं रखा है इसको। So where will the final image form and what will be the size of the final image. तो आपको दो चीजें बतानी है यहाँ पे। आपके पास पिन है जिसकी लेंथ 2 सेंटीमीटर की है, जिसको कि आपने लेंस से 30 सेंटीमीटर पे रखा है सो that वो मिरर से और दूर हो जाए। देखिए लेंस से 30 centimetre farther away from the mirror, यानी कि मिरर से और दूर। तो ये मत सोचना कि लेंस और मिरर के बीच में रखा हुआ है, वो लेंस और मिरर के बीच में नहीं है, बल्कि लेंस से इस तरफ है ताकि मिरर से और दूर हो जाए। तो ऑब्जेक्ट के बारे में पता चल चुका है, फाइनल इमेज कहां पे बनेगी ये आपको बताना है। सबसे पहले रिफ्लेक्शन होगा, फिर रिफ्लेक्शन, और फिर उस हिसाब से कहानी चलेगी। सो फाइनल इमेज कहां पे बनती है वो बताइए, and what will be the size of the final image. ये वाला क्वेश्चन आप ट्राई कर सकते हो, एक बार आप ट्राई कीजिए। बिल्कुल मैं साइड में हट जाता हूं, देखिए क्या आंसर बनता है इसका। चलिए भाई, विचार किया होगा, ट्राई किया होगा, ये तो हो ही जाना था खैर हमसे, <laughs> इसमें कोई बड़ी बात थी नहीं। वैसे मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आप लोगों ने ट्राई कर लिया होगा और सभी का आंसर आया भी होगा। सो, इनके कहने का तात्पर्य इतना था कि एक कन्वर्जिंग लेंस है जिसका फोकल लेंथ देके रखा हुआ था और एक कन्वर्जिंग मिरर है जिसका फोकल लेंथ 10 सेंटीमीटर था। अच्छा, कन्वर्जिंग लेंस क्या होता है? जो कन्वर्ज करते हैं। कन्वर्ज करने वाला काम तो सर सिर्फ कॉन्वेक्स लेंस ही कर सकता है, ऐसे काम कोई और नहीं कर सकता सर। उसके अलावा कन्वर्ज और कौन कर सकता है सर? एक और है कॉन्केव नाम का, वो कर देता है ऐसे काम, ठीक है। तो ये लो भाई, एक तरफ बना दिए और एक तरफ बना दिए कॉन्केव वाला, ठीक है। चलिए भाई, बहुत बढ़िया। अब इन्होंने बोला कि दोनों के बीच की जो दूरियां हैं वो दूरियां हैं 50 सेंटीमीटर की, दोनों के बीच की दूरियां हैं 50 सेंटीमीटर्स की। और एक ऑब्जेक्ट को मैंने रखा है, ये रहा ऑब्जेक्ट हमारा, ऑब्जेक्ट को मैंने रख दिया है at a distance of thirty centimetre from the lens. यहां पे ये रहा ऑब्जेक्ट। मैंने ये ऑब्जेक्ट ऐसा बड़ा वाला क्यों बनाया, पॉइंट ऑब्जेक्ट बना देते हैं, क्योंकि ऑब्जेक्ट जो है वो एक पिन है जिसकी लेंथ 2 सेंटीमीटर है। सो ऑब्जेक्ट एक पिन है हमारे पास, ठीक है। ये ऑब्जेक्ट लेंस से 30 सेंटीमीटर की डिस्टेंस पे है और मिरर से 20 सेंटीमीटर की डिस्टेंस पे। बहुत अच्छी बात है ये, पता है तुम्हें। ये जो लेंस आपको देके रखा हुआ है इसका फोकल लेंथ जो है वो है 15 सेंटीमीटर, और ये जो मिरर आपको दे रखा है इसका फोकल लेंथ है 10 सेंटीमीटर, ठीक है। तो बेटा इस ऑब्जेक्ट की इमेज बनेगी, पहली इमेज तो लेंस डायरेक्टली बना देगा, दूसरी इमेज कैसे बनेगी सर? यहां मिरर से रिफ्लेक्शन होके जो इमेज आएगी उसकी फाइनल इमेज बने। समझ रहे हो? इस टाइप के क्वेश्चंस किए हमने अभी। क्या बेटा कि सर इस ऑब्जेक्ट की लाइट रेज सीधा लेंस पे गिरेगी और लेंस उसका फाइनल इमेज बना दे। दूसरा केस बनेगा जिसमें कि लाइट रे पहले मिरर पे जाएगी, मिरर एक इमेज बनाएगा, वो image as a object behave करेगा लेंस के लिए, जिसकी फाइनल इमेज फिर से लेंस बनाएगा। सो बेसिकली इस केस में दो इमेजेस बनती है। पहली इमेज बनेगी डायरेक्ट रिफ्रैक्शन से, दूसरी इमेज बनती है पहले रिफ्लेक्शन फिर रिफ्रैक्शन से। मेरी बात समझ आ रही है? तो पहला केस ले रहा हूं डायरेक्ट रिफ्रैक्शन से जो इमेज बनती है, केस फर्स्ट। तो केस फर्स्ट में from the lens direct refraction हो जाएगा बेटा, one by V minus one by U is equals to one by F होता है। One by V minus one by U is equals to one by F हो जाता है, ठीक है। यहां पे जब हमने इसको सॉल्व किया तो वन बाई वी तो फाइंड करना ही है, यू कहां पे है बेटा, ये रहा माइनस का thirty is equals to one by F, F बोले तो फोकल लेंथ है पंद्रह। वैसे तो मुझे बताने की जरूरत नहीं थी, तुम समझदार हो, ये ऑब्जेक्ट थर्टी सेंटीमीटर पे है, ये ऑब्जेक्ट थर्टी सेंटीमीटर पे है, इसका फोकल लेंथ पंद्रह सेंटीमीटर है। रहने दो, रहने दो भैया, अरे इसके सेंटर ऑफ कर्वेचर पे है। अब इससे ज्यादा तो क्या ही बोलूं मैं ना, इससे ज्यादा तो क्या ही बोलूं कि वो इसके सेंटर ऑफ कर्वेचर पे है। लेंस के सेंटर ऑफ कर्वेचर पे अगर कोई पॉइंट रखा होता तो इमेज उसकी वहीं बनती है फिर से सेंटर ऑफ कर्वेचर पे। देख लो भाई, नहीं है मेरे पे भरोसा, one by V equals to one by fifteen minus one by thirty. So one by V जो होता है वो होता है one by fifteen minus one by thirty. इसको हमने यहां पे बोला, ये मिरर जो था सब, इसकी बातें थोड़ा सा रुक के करेंगे, ठीक है। सो वन बाई वी हो रहा है one by fifteen minus one by thirty. LCM वगैरह लेके देख लो यार, बात बन जाएगी। तो सर एलसीएम लिया, one by V is equals to LCM आता है इसका थर्टी, फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी माइनस थर्टी वन ज़ा थर्टी, वन बाई थर्टी। तो बोलो भैया वी कितना हो जाएगा थर्टी, यानी कि इसकी इमेज बनेगी इस तरफ। अच्छा कैसे इमेज बनेगी, रियल और इन्वर्टेड? हाँ हाँ बिल्कुल सर, रियल इन्वर्टेड इमेज बनेगी। मतलब कि इमेज यहां पे बनने वाली है at a distance of thirty centimetre from the lens. मतलब ये हमारी पहली इमेज बनने जा रही है, इसलिए मैं इसको I one बोल देता हूं। पहली इमेज बन रही है यहाँ पे, इसलिए I one बोल दिया। What about the magnification sir? आओ जरा यहाँ पे काम कर लेते हैं, एक्स्ट्रा पेज की जरूरत पड़ेगी अपने को। सर we आ रहा है प्लस का थर्टी सेंटीमीटर, मैं समझ चुका हूं कि ये रियल इमेज बना रहा है। मैग्निफिकेशन की बात करें, v by you होता है, it is given by v हो जाता है प्लस का थर्टी, यू हो जाता है माइनस का थर्टी, सो मैग्निफिकेशन हो जाता है माइनस का वन। मतलब कि आपको same size as the object, क्या बोले, same size as the object, and inverted, and inverted. So negative का साइन क्या बताता है मेरे बच्चे? नेगेटिव का साइन ये बताता है कि जो इमेज बन रही है वो इन्वर्टेड, बोले तो उल्टी इमेज बनी है सर। नेगेटिव का साइन क्या रिप्रेजेंट करता है कि जो इमेज हमारे पास बनी है वो इमेज कैसी है? इन्वर्टेड इमेज है, उल्टी इमेज बनी है सर। तो इसीलिए मैंने वहां पे नेगेटिव, ये देखो उल्टी इमेज बनाई है। अगर इसका लेंथ 2 सेंटीमीटर है तो इसका लेंथ भी कितना हो जाएगा? 2 सेंटीमीटर। तो पहली इमेज हमें ऐसी मिल चुकी है। अभी खुशियां मत बनाइए क्योंकि अभी एक और इमेज बनना बाकी है। ये तो पहली इमेज की बात हुई है सर। केस 2, हाँ कुछ लोग पहले ही खुश हो जाते हैं ये सोच के कि अरे आ गया अब तो क्या ही बचा। Case 2, image formed by mirror, by mirror behaves as an object, act as act as an object for lens. तो सबसे पहले तो मुझे यह देखना पड़ेगा कि मिरर इमेज कहां पे बना रहा है। सबसे पहले बेटा मुझे क्या चेक करना पड़ेगा कि जो मिरर है वो इमेज कहां पे बना रहा है, ऑब्जेक्ट को कहां पे रखा गया है वो जरूरी है सब। ऑब्जेक्ट यहां पे रखा था सर, यहां पे कहीं पे मिरर था अपना। अब सुनना जरा बेटा ना, बड़ा मजा आएगा, तुम भी बहुत खुश होगे जान के कि लेंस से ऑब्जेक्ट को 30 सेंटीमीटर पे रखा गया था और मिरर से 20 सेंटीमीटर पे। लेंस से ऑब्जेक्ट को 30 सेंटीमीटर पे रखा गया था और मिरर से रखा गया था 20 सेंटीमीटर पे। ये मिरर का फोकल लेंथ जो है वो 10 सेंटीमीटर का था। <laughs> अरे सर, मिरर का फोकल लेंथ 10 सेंटीमीटर का था। समझ गया सर कि ये जो ऑब्जेक्ट है मिरर के सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रखा गया था। क्या ये डिस्टेंस बेटा 2 टाइम्स ऑफ the focal length नहीं हो जाएगी? 2 टाइम्स ऑफ एफ, बोलो बोलो बोलो, क्या ये डिस्टेंस 2 टाइम्स ऑफ एफ नहीं हो जाएगी? हाँ बिल्कुल होगी सर। यानी कि object is placed at the centre of curvature of the mirror, object is placed at centre of curvature of mirror अच्छा एक बात बताओ, मिरर की एक टेंडेंसी तो तुम्हें पता ही होगी, मिरर की एक टेंडेंसी तो जो तुम्हें पता ही होगी कि सर अगर ऑब्जेक्ट को रखा जाता है कहां पे, सेंटर ऑफ कर्वेचर पे, तो इमेज कहां पे बनती है? So final image formed at, या जिसमें बोलूं image formed by mirror, formed by mirror is at C. C बोले तो centre of curvature. So image जो मिरर बनाएगा वो भी कहां पे बनाएगा, सी पे ही बनाएगा, and as the of the same size will be same as that of object. ठीक है, so image formed by the mirror is at C and the size will be same as that of object. नहीं है मेरे पे भरोसा, नहीं है ना मेरे पे भरोसा, मत करो, आओ बता देता हूं तुम्हें, प्रमाण मेरे पास सारे हैं। सो फॉर मिरर, फॉर मिरर मत करो मेरे पे भरोसा यार। One by V minus one by U, sorry one plus V equals to one by F. ठीक है, वन बाई वी माइनस का वन बाई, बेटा ये तो प्लस में था लेकिन ये माइनस का हो जाएगा twenty, should be equals to minus का वन बाई टेन। माइनस क्यों लगा रहा हूँ, कॉनकेव मिरर है सर, ये कॉनकेव मिरर का फोकल लेंथ जो होता है वो नेगेटिव ही जाता है। So one by V minus one by twenty is equals to minus का one by ten, one by V is equals to one by twenty minus का वन बाई टेन। एलसीएम उलसीएम ले लिया जाए एक बार। So one by V is equals to LCM तो ट्वेंटी ही आएगा मेरे हिसाब से, कि दो सौ ले ले सर, चलो ले लेते हैं। सो, कितना हो जाएगा ये सर, ये हो जाएगा ट्वेंटी टेन और ये माइनस का ट्वेंटी, माइनस का टेन डिवाइड बाई टू सौ। बोल बेटा v का वैल्यू माइनस का ट्वेंटी आ रहा है, हाँ माइनस का ट्वेंटी मतलब जहां पे ऑब्जेक्ट है वहीं पे इमेज बनती है। मैग्निफिकेशन बोल, माइनस का v by you, magnification बोल माइनस का v by you. Mirror के लिए बात चल रही है सारी बेटा, बातें चल रही है मिरर के लिए। मैग्निफिकेशन माइनस का v upon u, so minus of minus twenty divide by u बोले तो माइनस का ट्वेंटी, माइनस माइनस खचा खच खत्म हो जाएंगे एंड मैग्निफिकेशन माइनस का वन आ जाएगा। मतलब कि इमेज कैसी बन रही है, इन्वर्टेड इमेज बनती है। कैसी इमेज बन रही है, इन्वर्टेड इमेज। अच्छा मतलब जहां पे ऑब्जेक्ट था वहीं इमेज बन जाएगी मुझे फिर से, है जहां पे ऑब्जेक्ट था वहीं पे मुझे इमेज मिल जाएगी फिर से, सही बात है।
ठीक है, अरे हाँ ठीक है ना, चलो। सो, जहां पे ऑब्जेक्ट था वहीं पे इमेज मिल गई। अब इसको दिस इमेज विल बिहेव, ये जो है ना बेटा इमेज बनी आई, ये इमेज बनी I, this image behaves as an object, image behaves as an object for mirror, as an object for mirror, sorry for lens. Object कहां रखा है? 20 सेंटीमीटर पे फ्रॉम द मिरर, यानी कि लेंस से कितना? 30 सेंटीमीटर से। <laughs> फिर से वही कहानी होगी ना, अरे यार फिर से वही कहानी होगी, जहां ऑब्जेक्ट पहले रखा था फिर से वही इमेज बना दी मिरर ने, जहां ऑब्जेक्ट पहले रखा था मिरर ने फिर से वही इमेज बना दी, तो लेंस भी इसकी फिर से वही इमेज बनाएगा, यानी कि final image is formed at the initial position itself, यानी कि जहां पे I one था वहीं पे I three भी बनेगा। So the final image I three, so the final image I three formed by the lens, by lens will form at, at same place जहां पे पहली वाली बनी थी as I1, and it is of same size as object. तो भाई ध्यान रखना है इस बात का हमेशा आप सब लोग क्या ध्यान रखोगे साहब कि सर ये पहली चीज तो मुझे पता चला लेंस ने इसकी इमेज बनाई थी I one यहां पे, मिरर ने इसकी इमेज बना दी फिर से वहीं पे, क्योंकि ऑब्जेक्ट कहां रखा था? मिरर के सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रखा था। अगर ऑब्जेक्ट को मिरर के सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रखा जाएगा तो मिरर उसकी इमेज वहीं पे बना देता है। सो कन्वर्जिंग है, रियल इन्वर्टेड इमेज बनाएगा, तो उसने यहां पे फिर से बना दी रियल एंड इन्वर्टेड इमेज। अब फिर से बताओ भाई ऑब्जेक्ट कहां पे रखा है? यहीं पे, यही हुआ ना बेटा, मिरर ने इमेज बना दी यहीं पे रियल एंड इन्वर्टेड। ये इमेज लेंस के लिए एज अ ऑब्जेक्ट काम करेगी, जिसकी फाइनल इमेज फिर से वो यहां पे बना देगा। तो बेटा जी फाइनल इमेज कहां पे बनती है? 30 centimetre from the lens and the size of the image, यही पूछा where will the final image forms. तो सर फाइनल इमेज तो फॉर्म होती है लेंस से 30 सेंटीमीटर पे, और जो साइज ऑफ फाइनल इमेज होगा वो उतना ही होगा जितना ऑब्जेक्ट का साइज है।
फाइनल इमेज का जो साइज है वो उतना ही है जितना फाइनल, सॉरी हमारे ऑब्जेक्ट का साइज था, तो इसमें कोई चेंजेस नहीं आएंगे, इमेज की साइज में कोई वेरिएशन नहीं है, उतना ही है जितना ऑब्जेक्ट था। और यहां पे वो कितने डिस्टेंस पे बनता है, 30 सेंटीमीटर पे बनता है। ये आपका क्वेश्चन नंबर 66 कंप्लीट हो गया है। फटाफट से नोट कर लो बेटा, फटाफट से छाप लो। उम्मीद करता हूं आप सबको मेरी बातें समझ आ रही होंगी। ये वाला पार्ट छाप लिया सभी ने, सबने नोट किया इसको, कोई शक तो नहीं, कोई समस्या भी नहीं किसी भी प्रकार की। तो ये सारी बातें लिख लेना यार, है ना। दो इमेजेस मुझे लग रहा था बनेगी, लेकिन बाय चांस ऐसा हो गया कि दोनों इमेजेस एक ही जगह पे बन रही है और मैग्निफिकेशन भी सेम आ रहा है बेटा, है ना। तो फाइनल इमेज जो बनती है वो वहीं पे बनेगी 30 सेंटीमीटर पे फ्रॉम द लेंस, और जो फाइनल इमेज है उसका साइज उतना ही रहेगा जितना कि ऑब्जेक्ट का था, ठीक है। तो ये कहानी हो गई क्वेश्चन नंबर 66 की। आगे बढ़ते बेटा क्वेश्चन नंबर 67 की ओर आ जाते हैं। क्वेश्चन 67 कह रहा है एक पॉइंट ऑब्जेक्ट को आपने प्लेस किया है प्रिंसिपल एक्सिस पे, और ये पॉइंट ऑब्जेक्ट को जिस आपने प्लेस किया principal axis of a convex lens जिसका फोकल लेंथ 15 सेंटीमीटर है at a distance of 30 centimetre from it. तो फिर से वही थोड़ा सा भावनाओं को समझो कि इस बार कॉन्वेक्स लेंस है, फोकल लेंथ 15 सेंटीमीटर का है और कितने डिस्टेंस पे रखी है, 30 सेंटीमीटर पे रखी गई है। एक ग्लास प्लेट जिसके लिए म्यू का वैल्यू 1.5 है, इसको आपने प्लेस किया गया है जिसकी थिकनेस 1 सेंटीमीटर की होगी on the other side of the lens perpendicular to the axis. So now locate the image of the point object. बहुत ही शानदार सवाल बेटा। रिफ्रैक्शन थ्रू द स्लैब और रिफ्रैक्शन थ्रू द लेंस एक साथ आ रहे हैं यहाँ पे। सो, सबसे पहली चीज तो मैं यहाँ पे लेंस बना देता हूं। इन्होंने जैसा मुझसे कहा कि we have the convex lens, साफ शब्दों में इन्होंने बोल दिया कि कॉन्वेक्स लेंस ही होगा। इसका प्रिंसिपल एक्सिस हो जाएगा। यहां पे एक स्लैब रख दी जाती है, यहां पे एक पॉइंट ऑब्जेक्ट को रखा गया बेटा। This point object is at a distance of 30 centimetre from the lens. Lens का फोकल लेंथ जो है वो है 15 सेंटीमीटर का। इन भाई साहब ये जो स्लैब है इसकी थिकनेस हो जाएगी 1 सेंटीमीटर की, और इनका जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है म्यू ये है कितना, 1.5। चलिए भाई साहब, तो जो फाइनल इमेज होगी उसका बताइए कहां पे पोजीशन आएगा। Find the location of the final image, ठीक है, ये आपको बताना है। अच्छा सर ये ग्लास स्लैब और इसके बीच की डिस्टेंस कितनी होगी, नहीं पता अपने को, बस ये मान लो कि पास में रखे हुए हैं, नहीं पता मुझे, बस इतना है कि हाँ पास में रखे हुए हैं। अब होना यूं है कि सर ये ऑब्जेक्ट है वहां पे, इस ऑब्जेक्ट से लाइट निकलेगी तो लेंस के पास, लेंस के ऊपर जाके गिरेगी, लेंस जो है इसकी इमेज बनाएगी इधर। लेकिन जब वो इमेज बना रही होगी तो हो सकता है सर यहां पे शिफ्ट हो जाए लाइट, ठीक है। मैं थोड़ा सा इसका फील दिलाता हूं आप लोगों को।
बने रहिएगा मेरे साथ, फटाफट से ध्यान से देखिएगा। ये लाइट यहां पे गई, ठीक है, रिफ्रैक्शन होते ही वो लाइट यहां जाती है। अब यहां पे हुआ रिफ्रैक्शन। बेटा रेयरर से डेंसर में जाते समय क्या होता है, टुवर्ड द नॉर्मल बेंडिंग हो जाती है। तो इसको असल में तो जाना था यहां पे, असल में तो जाना था यहां पे, लेकिन अब वो कहां शिफ्ट हो जाएगी बेटा, बोलो कहां पे इसकी शिफ्टिंग होनी चाहिए? एक्चुअल में अगर ये लेंस नहीं होता तो यहां पे वो फाइनल इमेज बनाते हैं। मैं थोड़ा सा इसको और सही कर देता हूं, थोड़ा सा पास में रखता हूं इसको ताकि क्लैरिटी मिल जाए अपने को, ठीक है, ऐसे करके। लेकिन यहां पे रिफ्रैक्शन हो जाएगा सर, लेंस की टेंडेंसी तो आपको पता ही है, सॉरी स्लैब की टेंडेंसी तो पता ही है, शिफ्टिंग करता है, है ना। तो स्लैब की वजह से शिफ्टिंग होने से अब फाइनल इमेज कहीं और बनेगी। सो वो कहीं और कहां पे बनेगी ये आपको बताना है, ठीक है। इसके लिए जो नॉर्मल होगा perpendicular to the surface, something like this, ठीक है। रेयरर से डेंसर में जाते हैं तो light away from the normal जाती है, टुवर्ड्स द नॉर्मल जाती है, ये आपको पता होना चाहिए। इसके बेसिस पे आपको रिजल्ट्स बताना है इसके, ठीक है। हम्म, चलो ठीक है। सो क्या आंसर बनेगा इसका यार, ये थोड़ा सा विचार करना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो अब यहां पे एक्चुअल में मैं सोच रहा था कि सर जो भी फाइनल इमेज बनती वहां पे स्लैब की वजह से कुछ शिफ्ट आ जाएगा, and that shift will be कितना होगा वो चेक करते हैं। सबसे पहले तो मैं बात करता हूं रिफ्रैक्शन थ्रू द लेंस। सबसे पहली बात होगी रिफ्रैक्शन थ्रू लेंस, उसकी वजह से फाइनल इमेज वो कहां पे बना रहा था वो चेक कर लेते हैं। सो रिफ्रैक्शन थ्रू लेंस, तो फाइनल इमेज वो कहां पे बना रहा था, तो one by V minus one by U is equals to one by F की कहानी लगा दी जाती है बेटा इसमें। One by V minus of minus का one by thirty is equals to one by fifteen. So one by V is equals to one by fifteen minus one by thirty, LCM तो थर्टी ही आना है, फिफ्टीन टू द थर्टी माइनस वन यानी कि वन बाई थर्टी। सो वी का वैल्यू आता है थर्टी सेंटीमीटर, यानी कि जो इमेज बनाने वाला है लेंस वो कहां पे बनाएगा, थर्टी सेंटीमीटर पे, वो भी इधर की तरफ, किस side, right side, on the right side of the lens, है ना, on the right side of lens.
सो बेटा जी इमेज कहां पे बनाने वाला था? On the right side of the lens, लेकिन यहां पे ऑलरेडी एक ग्लास स्लैब है बेटा। स्लैब काम बिगाड़ देगा। स्लैब जो है वो बोलता है कि भैया देखो अब कोई भी लाइट रे हमसे पास करेगी तो हम भी रिफ्लेक्शन कराएंगे उसका। जब हम भी रिफ्लेक्शन कराएंगे तो यहां पे आपको तो पता ही है एक्चुअल डेप्थ एपेरेंट डेप्थ की कहानी चलती थी कुछ, अगर आपको याद हो तो। तो स्लैब की वजह से भी देयर इज सम शिफ्ट, ठीक है, and that shift will be given by delta T is equals to बेटा one minus one by mu into T होता है वो, अगर आपको याद हो तो। सो, ठीक है, लेंस ने तो वहां पे इमेज बनाई, लेकिन ये ग्लास स्लैब भी अपना कमाल दिखाएगा। और ग्लास स्लैब ने जब अपना कमाल दिखाया तो it will be one minus one by, अच्छा चलो अगले पेज पे कर लेते हैं इस कमाल को। यहां पे आओ, डेल्टा टी जो हो जाएगा that will be equals to one minus one by mu into T. बेटा जी हो जाएगा one minus one upon one point five into one, centimetre में चलने देना, वन माइनस का ten divide by fifteen, five divide by fifteen, one by three centimetre. कितना हो जाएगा ये? Zero point three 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 फलाना ढिमकाना सेंटीमीटर। इसका क्या होगा? शिफ्टिंग हो जाएगी और बेटा so the final image will be formed at, final image कहां पे बन जाएगी? थर्टी सेंटीमीटर, तो वो उसमें ये भी जुड़ेगा साथ में, तो इट विल बी कितना हो जाएगा बेटा? Thirty point three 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 centimetre. So final image कहां पे बनने वाली है? Thirty point three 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 centimetre पे बनने वाली है। क्या ये बात सबको समझ आती है? कोई शक तो नहीं, कोई परेशानी तो नहीं? तो बस इतनी सी बात है, देख लो एक बार फटाफट से क्या यही जवाब बन रहा है इसका। ठीक है ना भाई, देख लिया, समझते हो ना बात को तुम लोग यार। ये तो ये डिस्टेंस कहां से होगी? फ्रॉम द लेंस. ये डिस्टेंस कहां से आएगी? फ्रॉम द लेंस. ठीक है, क्लियर है ये बात सभी को? यहां पे अरे चलो एक मिनट रुको, एक मिनट रुको, एक मिनट रुको, फटाफट से मैं इसको छाप देता हूं फिर से। दो मिनट दे दो बस मुझे, मैं रीड्रॉ कर देता हूं ताकि फील आना चाहिए भैया। देखो फील तो तभी आएगा जब डायग्राम पूरा बना होगा, ठीक है। फील तो खैर तभी आता है जब डायग्राम बना हुआ होता है, डायग्राम नहीं होगा तो फील नहीं आएगा उस चीज का। सो, यहां पे ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, this is the point object, thirty centimetre पे है ना, और यहां पे इसका फोकल लेंथ जो है वो है पंद्रह सेंटीमीटर का।
इसकी थिकनेस थी वन सेंटीमीटर की और इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स था 1.5 बेटा, ग्लास का बना हुआ था। सो, मैंने बोला था पहला केस था साहब जिसमें कि रिफ्रैक्शन हो रहा था थ्रू द लेंस। मैं एक बार फटाफट से लिख देता हूं ताकि आपको क्लैरिटी रहे। रिफ्रैक्शन थ्रू द लेंस हो रहा था साहब, और इस केस में हमने लगाया था lens formula one by V minus one by U is equals to one by F करके। सॉल्व करने गए थे इसको हम लोग, one by V minus minus one by thirty is equals to कितना होना था बेटा ये one by fifteen. So one by V is equals to one by fifteen minus one by thirty. So V का वन बाय वी बनना था कितना, थर्टी। सो भाई जब हमने इसको सॉल्व किया सो मुझे v का वैल्यू मिल रहा था थर्टी सेंटीमीटर। अब आप सोचो कि थर्टी सेंटीमीटर मुझे प्लस में मिला है। प्लस में मिलने का मतलब क्या है कि सर जो भी इमेज बन रही है in the direction of the light ray है, यानी कि image will be formed, image will be formed on the right side of the lens, on the right side of lens. तो इमेज जो बन रही थी वो राइट साइड पे बन रही थी लेंस की, ठीक है। तो यहां पे बननी चाहिए थी, लेकिन भाई साहब बीच में आगे लेंस, लेंस ने काम खराब कर दिया। लेंस ने बोला भैया हमारे देखो भैया हम शिफ्ट करते हैं, यहाँ पे शिफ्टिंग होती है लेंस की वजह से। सो वो शिफ्टिंग हो रही थी 0.333 सेंटीमीटर की। तो मैंने ठीक है भाई फाइनल इमेज लेंस से कितनी डिस्टेंस पे बनेगी, 30 सेंटीमीटर पे तो बनाना चाह रहा था, लेकिन उसमें शिफ्टिंग हुई। So the final image will be formed at 30.333 centimetre from the lens. तो ये है कहानी भैया क्वेश्चन नंबर 67 की, ठीक है। तो यहाँ पे जरूरी नहीं कि सिर्फ लेंस आए या मिरर आए, कुछ भी आ सकता है, स्लैब आ जाएगा, तो आपको स्लैब की प्रॉपर्टीज पता होनी चाहिए इस केस में। ये सारी बातें छाप लो फटाफट से, ये सारी बातें नोट कर लो तुरंत प्रभाव से। बेटा जी ये सारी बात क्लियर हो रही है। सबसे पहला रिफ्लेक्शन लेंस से ही होगा, ठीक है, सबसे पहला रिफ्लेक्शन लेंस से होगा। यहां पे ये नहीं बोल रखा कि कितना डिस्टेंस है, अगर वो इन दोनों के बीच का डिस्टेंस बताता तो एक बार के लिए हम कुछ और विचार करते, लेकिन ऐसा कुछ बोला ही नहीं है उन्होंने, तो हम क्यों खुद से दिमाग लगा लें फिर, है ना। फिर बेटा ये शिफ्टिंग हो रही थी लेंस की वजह से, इतनी आ रही थी। सो फाइनल इमेज बनती है 30 प्लस 0.33 फ्रॉम द लेंस, यानी कि ऐड करके 30.33 आ जाएगा। क्लियर है ये बात सभी को? पक्का? सच में? चलो भाई बहुत बढ़िया। सो बेटा ये कहानी हो गई है क्वेश्चन नंबर 67 की कंप्लीट, और बेटा यहीं पे खत्म होता है हमारा आज का ये सेशन भी।
उम्मीद करता हूं कि जो सवाल मैं आप लोगों को करवा रहा हूं वो आपको समझ आ रहे होंगे, किसी भी क्वेश्चन में कोई डाउट, कोई परेशानी नहीं रही होगी। बट फिर भी कोई डाउट आता है प्लीज उसको कमेंट सेक्शन में जरूर लिखना, सो दैट मैं और मेरी टीम आपकी हेल्प कर सकेगी आपकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में। इसके अलावा बेटा वीडियो अगर दोबारा देखना है तो बेहतर रहेगा कि आप हमारे ऑफिशियल वेबसाइट यानी कि www.magnetbrains.com पे आइए, क्योंकि यहां पे ये सारी वीडियोस आपके लिए हमने चैप्टर वाइज अरेंज करके रख दी है, जिससे कि किसी भी वीडियो को ढूंढने में आप अपना टाइम वेस्ट ना करें। ऑल्सो ये सारी वीडियोस आपके लिए फ्री में रहेगी, तो किसी भी वीडियो को कितने बार भी देखो, Magnet Brains से कभी आपको कोई सब्सक्रिप्शन की या फिर कूपन कोड की डिमांड नहीं आएगी, ठीक है। तो भाई ये वाली बात बहुत इंपॉर्टेंट है, जाके अपने दोस्तों में भी फैला देना, उन सबको बता देना जाके कि भाई Magnet Brains is the only platform जो कि फ्री में ऐसा धांसू सा कंटेंट दे रहा है, तो इधर उधर ना भटके सीधा Magnet Brains आ जाए, राइट। तो चलिए भाई मिलते हैं आपसे अगले सेशन में। पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त, और बचे हुए क्वेश्चंस को हम करेंगे अपने आने वाले सेशन में, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक अपना ध्यान रखिए, पढ़ाई करते रहिए, ऑल द वेरी बेस्ट।